नमस्कार, आपका Abhay Study में स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे NCERT सार संग्रह biology यानी कि जीव विज्ञान। यह ऑनलाइनर है और यह कक्षा है आपको छः से लेकर बारह तक के सभी जो जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न और आयाम है इसमें सम्मिलित किए गए हैं। और इसके जो लेखक हैं आपको ध्यान रखेंगे महेश कुमार वर्णवाल। काफ़ी ही मेहनत और परिश्रम के बाद इसे आपको एक बेहतरीन प्रस्तुति करने का प्रयास इसमें प्रत्येक चैप्टर को किया गया है, जिसमें आपको जीव विज्ञान की उपशाखाएँ हो गया, जैव विकास हो गया, इसमें सारे चैप्टर को कवर किए गए हैं बहुत बारीकी ढंग से। और पाचन तंत्र हो गया, तंत्रिका तंत्र हो गया, इसे आप यदि देख के चले जाते हैं किसी भी एग्जाम में तो निश्चित रूप से आप बहुत ही मजबूत स्थिति में होंगे। तो आइए इसमें हम लोग पढ़ते हैं पहले आपको जीव विज्ञान की शाखाएँ। तो इसमें देखते हैं आपको इसमें पहला प्रश्न। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं जीव विज्ञान की शाखाएँ। तो जीव विज्ञान की थोड़ा पृष्ठभूमि समझ लेते हैं। तो ध्यान रखें कि जीव विज्ञान शब्द का जो सबसे पहले प्रयोग है अठारह सौ एक में लैमार्क एवं ट्रेविरेनस ने किया था। और जीव विज्ञान के जनक जो हैं आपको अरस्तु को कहे जाता है, यानी कि और यह जंतु विज्ञान के भी जनक हैं और राजनीति शास्त्र के भी जनक हैं। कौन? अरस्तु। इस बात को आप ध्यान रखें, अरस्तु एक यूनान के दार्शनिक थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान रखेंगे। अब देखते हैं आपको विभिन्न शाखाओं में जीव विज्ञान में। तो बीटी कल्चर के द्वारा क्या उत्पादित होता है? तो अंगूर, यानी कि अंगूर की खेती करना बीटी कल्चर कहलाता है। जेरेंटोलॉजी के अंतर्गत वृद्धावस्था एवं आयु वृद्धि के प्रभाव का अध्ययन किया जाता है, सभी लोग जानते हैं, जेरेंटोलॉजी ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट देखिए, वर्मी कल्चर में कौन सा कीट प्रयुक्त होता है? तो केचुआ प्रयुक्त होता है और किसानों का यह मित्र कहा जाता है। पेडोलॉजी के अंतर्गत किसका वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है? तो मिट्टी का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है, यानी इसे मृदा भी कह सकते हैं। फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो फूलों के अध्ययन को कहते हैं एंथोलॉजी, इसे ध्यान रखें, कई एग्जाम में इसे पूछा भी गया है। अब नेक्स्ट देखिए, कीटों का वैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है? तो एंटोमोलॉजी। जनसंख्या एवं मानव जाति के आंकड़ों के अध्ययन क्या कहलाता है? तो डेमोग्राफी यानी कि जननांकी कहलाता है। जीवाश्म वनस्पति के अंतर्गत पादप जीवाश्म का अध्ययन किया जाता है, यानी कि आप ध्यान रखेंगे पेलियोबोटनी के अंतर्गत पादप जीवाश्म का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो एथनोलॉजी इसे पूछा गया है। सब्जी का अध्ययन किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो ओलेरीकल्चर में सब्जी का अध्ययन किया जाता है, सभी जानते हैं। अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। सर्पों का अध्ययन किस वैज्ञानिक शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो सर्पेंटोलॉजी, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, हाइड्रोपोनिक्स किससे संबंधित है? तो मृदा रहित पादप संवर्धन से आपको हाइड्रोपोनिक्स संबंधित है। जंतु विज्ञान यानी कि जूलॉजी के अंतर्गत किन जंतुओं का अध्ययन किया जाता है? जीवित व मृत दोनों प्रकार के जंतुओं का अध्ययन किया जाता है जूलॉजी के अंतर्गत। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको, यह बुक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और सभी का मास्टर वीडियो बना दिया गया है, शेष यह रह गया था, इसको भी आपको अच्छा से देख लेना है एग्जाम में जाने से पहले। जीव विज्ञान की विभिन्न शाखाओं के जनक, तो देखिए जीव विज्ञान की शाखा और जनक, तो जंतु विज्ञान का जनक अरस्तु कहा जाता है, जीव विज्ञान का भी जनक कहा जाता है। वनस्पति विज्ञान का जनक आपको थियोफ्रेस्ट को कहा जाता है और सूक्ष्म विज्ञान माइक्रोलॉजी का जनक लुई पाश्चर को कहा जाता है। अब नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा इसे छोटा करते हैं। जीवाणु विज्ञान, तो जीवाणु विज्ञान का जनक आपको रॉबर्ट कोच को कहा जाता है और जीवाणु की खोज किसने की थी, तो ल्यूमेन हॉक ने किया था जीवाणु की खोज। प्रतिरक्षा विज्ञान इन इम्यूनोलॉजी के जनक एडवर्ड जेनर हैं। वर्गीकी अथवा वर्गीकरण विज्ञान के जनक कैरोलस लीनियस हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखेंगे। रुधिर परिसंचरण तंत्र की आपको जनक किसे कहा जाता है, विलियम हार्वे को। और एक रुधिर को पूरा शरीर में घूमने में कितना समय लगता है, तो तेईस सेकंड का समय लगता है। कोशिका विज्ञान यानी कि साइटोलॉजी का जनक रॉबर्ट हुक को कहा जाता है। सोलह सौ पैंसठ में एक कोशिका की खोज किए थे रॉबर्ट हुक। उत्परिवर्तन यानी म्यूटेशन का जनक ह्यूगो डी ब्रिज को कहा जाता है। कवक विज्ञान यानी कि माइकोलॉजी, ध्यान रखना है माइकोलॉजी एंटन डी बेरी इसके जनक हैं कवक विज्ञान के यानी कि माइकोलॉजी के। नेक्स्ट देखिए, पादप शरीर क्रिया विज्ञान स्टीफन हेल्स हैं। आधुनिक वनस्पति विज्ञान के कैरोलस लीनियस हैं जनक। रुधिर वर्ग के आपको कार्ल लैंडस्टीनर हैं, इस बात को आपको ध्यान रखना है रुधिर वर्ग के। अंतःस्रावी विज्ञान के जनक थॉमस एल्वा एडिसन हैं। अनुवांशिकी जेनेटिक्स के तो Gregor John Gregor John Mendel हैं आपको अनुवांशिकी के जनक। आधुनिक अनुवांशिकी के जनक कहे जाते हैं ग्रेगर जॉन मेंडल को। भारतीय पूरा पूरा वनस्पति विज्ञान बीरबल साहनी है। देखिए इसको ध्यान रखना है आपको, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि भारतीय पूरा वनस्पति विज्ञान के जनक बीरबल साहनी को कहा जाता है। अनुवांशिक अभियांत्रिकी, तो अनुवांशिकी अभियांत्रिकी पॉल बर्ग को कहा जाता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अब ध्यान देना है इसमें अनुवांशिक अभियांत्रिकी के जनक पॉल बर्ग हैं। शैवाल विज्ञान यानी कि फाइकोलॉजी के जनक विलियम हेनरी हार्वे हैं। शैवाल विज्ञान विलियम हेनरी हार्वे। भारतीय शैवाल विज्ञान के जनक आपको ए ओ पी अयंगर हैं। भारतीय पारिस्थितिकी के आपको जनक तो रामदेव मिश्रा हैं। और पारिस्थितिकी के जनक किसे कहा जाता है, तो रीटर को कहा जाता है। और पारिस्थितिकी तंत्र का तो ए जी टॉन्सले को कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। और भारतीय पारिस्थितिकी का तो रामदेव मिश्रा। औषधि विज्ञान के जनक हिप्पोक्रेट्स हैं। और सूक्ष्मदर्शिकी यानी कि एंटनी वान ल्यूमेन हॉक इसके जनक है सूक्ष्मदर्शिकी यानी कि माइक्रोलॉजी के। नेक्स्ट देखिए, जीन चिकित्सा यानी कि जीन थेरेपी के जनक एंडरसन है, इसे आपको ध्यान रखना है। प्रत्येक पेज में एक प्रश्न दिया हुआ है, इसे देखना है।
तो जंतु विज्ञान जीव विज्ञान की एक ही शाखा है, अरस्तु को जंतु विज्ञान का जनक कहा जाता है, तो ध्यान रखेंगे जीव विज्ञान का भी जनक अरस्तु को ही कहा जाता है। अब नेक्स्ट देखिए, अब वनस्पति विज्ञान की प्रमुख शाखाएं, इससे प्रश्न निश्चित रूप से बनते हैं और पूछे भी जाते हैं प्रत्येक एग्जाम में, आप पेपर उठा के देख भी सकते हैं। तो घास विज्ञान, इसको ध्यान नहीं रखना, एगेस्ट्रोलॉजी ध्यान रखना है कि एगेस्ट्रोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है, तो घासों का अध्ययन व पालन किया जाता है। एल्गोलॉजी में शैवालों का अध्ययन किया जाता है। एनाटॉमी में आंतरिक संरचना का अध्ययन किया जाता है आपको एनाटॉमी में। एंथोलॉजी में तो पुष्पों का अध्ययन कहलाता है क्या, एंथोलॉजी। जीवाणु विज्ञान, तो जीवाणु विज्ञान आपको बैक्टीरियोलॉजी में जीवाणुओं का अध्ययन किया जाता है। ब्रायोलॉजी, तो ब्रायोलॉजी में ब्रायोफाइटा का अध्ययन किया जाता है, इसे ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट देखिए, सारा बुक को करा दिया गया है, आप चैनल पर जाके देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। केसिडोलॉजी में पादप में रोगजन्य गांठों, पादप कैंसर का अध्ययन किया जाता है आपको केसिडोलॉजी में। डेंड्रोक्रोनोलॉजी में तो वृक्षों की आयु का अध्ययन किया जाता है डेंड्रोक्रोनोलॉजी में। डेंड्रोलॉजी तो वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है आपको डेंड्रोलॉजी में। इकोलॉजी तो पौधों का वातावरण से संबंध का अध्ययन कहलाता है आपको इकोलॉजी। इको इकोनॉमिक बॉटनी में तो आर्थिक महत्व के पौधों का अध्ययन किया जाता है इकोनॉमिक बॉटनी में, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, एथनोबॉटनी में आदिवासियों द्वारा पादपों के उपयोग का अध्ययन किया जाता है एथनोबॉटनी में। फॉरेस्ट्री तो वनों का अध्ययन कहलाता है आपको फॉरेस्ट्री। एक्सोबायोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है, तो अन्य ग्रहों एवं संभावित जीवों की उपस्थिति का अध्ययन कहलाता है आपको एक्सोबायो एक्सोबायोलॉजी, ध्यान रखेंगे। एक्सोबायोलॉजी में अन्य ग्रहों पर अध्ययन किया जाता है संभावित जीवों का। जेनेटिक इंजीनियरिंग तो कृत्रिम जीन्स का निर्माण व स्थानांतरण का अध्ययन किया जाता है जेनेटिक इंजीनियरिंग में, ध्यान रखेंगे। लाइकेनोलॉजी में अध्ययन किया जाता है लाइकेंस का अध्ययन किया जाता है लाइकेंसोलॉजी में। लाइकेन पार्क कहाँ खोला गया है, तो उत्तराखंड में खोला गया है। नेक्स्ट देखिए, माइक्रोबायोलॉजी में तो सूक्ष्म जीवों का अध्ययन किया जाता है आपको माइक्रोबायोलॉजी में। एनाटॉमी तो विच्छेदन के द्वारा शरीर एवं विधिक अंगों की रचना का प्रदर्शन करना आपको एनाटॉमी कहलाता है। एंथ्रोपोलॉजी में तो मानव जाति के सांस्कृतिक विकास का अध्ययन किया जाता है एंथ्रोपोलॉजी में। इकोलॉजी तो जैविक एवं अजैविक वातावरण से जीवों के विविध संबंधों का अध्ययन इकोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट देखिए, एंड्रोक्राइनोलॉजी तो अंतःस्रावी तंत्रों का अध्ययन कहलाता है एंड्रोक्राइनोलॉजी। एम्ब्रायोलॉजी तो भ्रूणीय संवर्धन का अध्ययन कहलाता है आपको, ध्यान रखेंगे एम्ब्रायोलॉजी। एंजाइमोलॉजी तो उत्प्रेरकों का अध्ययन कहलाता है एंजाइमोलॉजी। एंटोमोलॉजी तो कीट पतंगों का अध्ययन कहलाता है आपको एंटोमोलॉजी। जेनेटिक्स जीवों के अनुवांशिक लक्षण एवं इनकी वंशागति का अध्ययन कहलाता है आपको जेनेटिक्स, इसे ध्यान रखना है, पूछा भी गया है। अब नेक्स्ट देखिए, इसमें सारे के सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट दिए गए हैं। माइकोलॉजी, तो माइकोलॉजी में कवक का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है माइकोलॉजी में। और माइकोप्लाज्मोलॉजी में तो माइ माइकोप्लाज्मा का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है और माइकोप्लाज्मा जो है पदार्थ की चौथी अवस्था होती है। निमेटोलॉजी, तो निमेटोड्स का पादपों के साथ संबंधों का अध्ययन कहलाता है निमेटोलॉजी। पेलियोबोटनी, तो पादप जीवों का अध्ययन कहलाता है पेलियोबोटनी। पेलियो पेलिनोलॉजी, तो पेलिनोलॉजी में पराग कणों का अध्ययन किया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखेंगे। पैथोलॉजी, तो पैथोलॉजी में पादप रोगों का उपचार व अध्ययन किया जाता है पैथोलॉजी में। अब नेक्स्ट देखिए पैरासीटोलॉजी, तो पोषण तथा परजीवियों के संबंधों का अध्ययन कहलाता है पैरासीटोलॉजी। मर्मेकोलॉजी, तो औषधीय पादपों का अध्ययन कहलाता है मर्मेकोलॉजी। फिजियोलॉजी, तो विभिन्न पादपों के जैविक क्रियाओं का अध्ययन कहलाता है फिजियोलॉजी। टेरिडोलॉजी, तो टेरिडोलॉजी में टेरिडोफाइट्स का अध्ययन कहलाता है आपको टेरिडोलॉजी। फाइटोजियोग्राफी, पौधों के वितरण व उसके कारणों का अध्ययन फाइटोजियोग्राफी कहलाता है। नेक्स्ट देखिए स्पेस बायोलॉजी, तो अंतरिक्ष तथा वायुमंडल में स्थित पादपों का अध्ययन स्पेस बायोलॉजी कहलाता है। स्पर्मोलॉजी, तो बीजों का जो अध्ययन होता है स्पर्मोलॉजी कहलाता है। हीलियोथेरेपी, सूर्य के प्रभाव से चिकित्सा करने की प्रक्रिया हीलियोथेरेपी कहलाती है। हाइड्रोपोनिक्स, इस शाखा के अंतर्गत बिना मृदा के बागवानी की जाती है हाइड्रोपोनिक्स। नेक्स्ट देखिए, अब आगे देखते हैं इसमें जंतु विज्ञान की प्रमुख शाखाएं इसमें देखते हैं आपको, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखेंगे। इसमें देखेंगे आपको, तो इसमें देखिए हिमेटोलॉजी, तो हिमेटोलॉजी में ध्यान रखना है कि रुधिर एवं रुधिर संबंधी रोगों का अध्ययन हिमेटोलॉजी में किया जाता है। हर्पेटोलॉजी सभी जानते हैं, उभयचरों एवं सरीसृपों का अध्ययन किया जाता है आपको हर्पेटोलॉजी में। मेमेलोलॉजी स्तनधारियों का अध्ययन कहलाता है मेमेलोलॉजी। माइक्रोबायोलॉजी अति सूक्ष्म जीवों का अध्ययन कहलाता है माइक्रोबायोलॉजी। न्यूरोलॉजी तंत्रिका तंत्र का अध्ययन कहलाता है न्यूरोलॉजी। ओडोंटोलॉजी तो दंत विज्ञान संबंधी अध्ययन कहलाता है आपको ओडोंटोलॉजी। ऑर्निथोलॉजी तो पक्षियों का अध्ययन कहलाता है ऑर्निथोलॉजी, इसे ध्यान रखना, ऑर्निथोलॉजी में पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट देखिए पैथोलॉजी, तो रोगों की प्राकृतिक लक्षणों एवं कारणों का अध्ययन पैथोलॉजी कहलाता है। रेडियोलॉजी तो जीवों पर विकिरण प्रभाव का अध्ययन कहलाता है आपको रेडियोलॉजी। टेक्सोनॉमी तो जीव जातियों के नामकरण और वर्गीकरण का अध्ययन किया जाता है टेक्सोनॉमी में। प्रत्येक पेज पर एक प्रश्न दिया हुआ है, इसे हम लोग देखेंगे। तो आयु वृद्धि के साथ जीवों में होने वाले परिवर्तन का अध्ययन जरा विज्ञान यानी कि जेरेंटोलॉजी कहलाता है। ध्यान रखेंगे, यानी कि वृद्धों का जो अध्ययन होता है जेरेंटोलॉजी में ही किया जाता है। अब नेक्स्ट देखिए, अब इसके बाद आपको देखते हैं जीवन की उत्पत्ति से संबंधित प्रमुख सिद्धांत व जैव विकास, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट देखिए, जीव विकास को सर्वप्रथम किसने परिभाषित किया? तो जीन बैप्टिस्ट डी लैमार्क ने। वैज्ञानिकों के आधुनिक मनुष्य का अंतिम पूर्वज किसे माना जाता है? तो क्रो मैग्नन मानव को माना जाता है, इसे ध्यान रखेंगे। वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम दो अरब वर्ष पूर्व से माना जाता है। अब नेक्स्ट देखिए, विकासवाद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो चार्ल्स डार्विन ने विकासवाद का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। उद्विकास का मुख्य कारण क्या है? तो प्राकृतिक वर्ण जो है, नेचुरल सिलेक्शन उद्विकास का प्रमुख साधन है। अब उसके बाद देखते हैं उद्विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो ह्यूगो डी ब्रिज ने किया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यह बुक को आप देख के चले जाते हैं तो बहुत ही आपको मजबूत स्थिति में पहुंचने में आपको लाभ मिलेगा। आर्कियोप्टेरिक्स जुरासिक युग का सबसे प्राचीन पक्षी है जो सरीसृप व पक्षी वर्ग के मध्य की कड़ी है। मैमथ किस जीव का पूर्वज है? तो हाथी का। पृथ्वी पर सबसे पहले किस जीव की उत्पत्ति मानी जाती है? तो नीलहरित शैवाल की। और पृथ्वी की उत्पत्ति कब होती है? तो 460 करोड़ वर्ष पहले होती है और उसमें भी 3.8 करोड़ वर्ष पहले आपको जल में जीवन की उत्पत्ति होती है। अब नेक्स्ट देखिए, शीत ऋतु में पशुओं के प्रसुप्ति काल को कहते हैं हाइबरनेशन कहलाता है। किस जीव में स्नायु तंत्र में स्नायु तंत्र तो होता है परंतु मस्तिष्क नहीं होता? तो तारामीन यानी स्टारफिश। जीवाणु में किस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं? तो सत्तर इस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, डायनासोर सरीसृप वर्ग में आते थे जिनका उदय मेसोजोइक युग में हुआ था। नीलहरित शैवाल, जीवाणु तथा कवक लवक नहीं पाए जाते हैं, बल्कि लोमिली के आकार की कौन सी रचना पाई जाती है? तो क्रोमेटोफोर्स पाई जाती है नीलहरित शैवाल में और जीवाणु कवक में। अब नेक्स्ट देखिए, किन पौधों में जाइलम वाहिकाओं का अभाव होता है? तो अनावृत बीजी और टेरिडोफाइट्स पौधे में जाइलम क्या हो अभाव होता है। तो जाइलम का क्या कार्य होता है? तो जाइलम का जो कार्य होता है ध्यान रखेंगे, जल का परिवहन होता है पत्तियों और शाखाओं तक जाइलम। और फ्लोएम का जो कर्तव्य होता है वो खनिज लवण को और पूरे पत्तियों और पौधों तक पहुंचाता है फ्लोएम। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, पांच जगत वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया था? तो विटेकर ने किए थे। जंपिंग जीन की खोज किसने की थी? तो मैक ली टोंक ने किया था। कौन सा क्षार डीएनए तथा आरएनए दोनों में पाए जाते हैं? तो एडिनिन, गुआनिन, साइटोसिन। ऐसे कौन से उड़ने वाले जीव हैं जो पक्षी वर्ग में नहीं आते हैं? तो चमगादड़ पक्षी वर्ग में नहीं आता। इसका जो अगला हाथ है उसका पंख के रूप में विकास हो जाने की वजह से वह उड़ने लगा। चमगादड़ को उड़ने की की उड़ने की कीट एवं क्षमता होते हुए भी पक्षी वर्ग के अंतर्गत नहीं शामिल किया जाता है, बल्कि इसे स्तनपायी वर्ग में ही सम्मिलित किया जाता है, क्योंकि ये बच्चे देता है और दूध भी पिलाता है। वह समूह जिसके जंतु प्रायः रात्रिचर होते हैं, तो मच्छर, चमगादड़, उल्लू।
अब नेक्स्ट देखिए, साधारण नाम और वैज्ञानिक नाम, यानी कि कहीं कहीं देता है आपको जैविक नाम, तो इसे भी ध्यान रखना है। मानव, तो मानव का वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस है। तेंदुआ का तो पैंथेरा पार्डस है, बाघ का पैंथेरा टिग्रिस है और शेर का पैंथेरा लियो है। मटर का तो पाइसम सटाइवम है, ध्यान रखेंगे मटर का वैज्ञानिक नाम। नेक्स्ट देखिए, बिल्ली, तो बिल्ली का है आपको फेलिस कैट, कैटल और मेढक का है राना टिग्रिना और धान का है ओराइजवा सटाइवा और सरसों का ब्रेसिका कंप्रेस्टिस है और चना का सीसर एरिटिनम है, चना का वैज्ञानिक नाम सीसर एरिटिनम है। गेहूं का ट्रिटिकम एस्टिवम है। गाय का बॉस इंडिकस है, गाय का बॉस इंडिकस ध्यान रखेंगे, मेढक का ध्यान रखेंगे राना टिग्रिना, बिल्ली का फेलिस कैटस हो जाएगा, धान का ओराइजवा सटीवा, सरसों का आपको ब्रेसिका कंप्रेस्टिस। अब नेक्स्ट देखिए, गाय का बॉस इंडिकस हो जाएगा, आम का मेंगीफेरा इंडिका हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशिक एवं अप्रकाशिक अभिक्रिया क्लोरोप्लास्ट में कहाँ संपन्न होती है? तो क्रमशः ग्रेना एवं स्ट्रोमा में संपन्न होती है। मोलस्का संघ के कुछ जंतुओं में नीले या हरे रंग का रक्त किसके कारण होता है? तो हीमोसाइनिन के कारण होता है। नेक्स्ट देखिए, प्रत्येक पेज में एक प्रश्न दिया हुआ है, उसे हम लोग देखते चलेंगे। तो मानव हृदय का बायां निलय प्रकोष्ठ पूर्णतः ऑक्सीकृत रक्त को महाधमनी और संपूर्ण शरीर में भेजता है, ध्यान रखेंगे मानव हृदय का बायां निलय। अब आगे नेक्स्ट देखिए, कवकों और उच्चतर पादपों की जड़ों के मध्य कौन सा कार्यात्मक सहचार्य पाया जाता है? तो यह पाया जाता है आपको कवक मूल पाया जाता है। ईस्ट और मशरूम किस प्रकार के जीव हैं? तो फफूंद। कपास में पाया जाने वाला प्रमुख घटक कौन सा है? तो सेलुलोज कपास में पाया जाता है, जो कि इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट देखिए, लाइकेन किससे निर्मित होते हैं? तो कवक एवं शैवाल से लाइकेन मिश्रित होते हैं, ध्यान रखेंगे। जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन है? पुष्प है, क्योंकि इसी से निरंतर विकास की कड़ी जारी रहती है। क्लोरोफिल के निर्माण में कौन सा तत्व महत्वपूर्ण होता है? मैग्नीशियम। अब इसमें नेक्स्ट देखते हैं, आपको ध्यान रखना है कि अधिकांश कीट किसके द्वारा शोषण करते हैं? तो वातक तंत्र से करते हैं, ध्यान रखेंगे। और कीटों का अध्ययन कहलाता है आपको एंटोमोलॉजी। कुनैन आवृतबीजी पादप का उदाहरण है जो सिनकोना नामक पौधे की छाल से प्राप्त होता है। यह मलेरिया के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है। कौन? ध्यान रखेंगे आपको कुनैन। सेब में पाया जाने वाला लाल रंग का क्या कारण है? तो एंथोसाइनिन है लाल रंग का कारण, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, टमाटर में लाल रंग किसके कारण के कारण उपस्थित होता है? तो लाइकोपीन के कारण होता है। शहतूत के फल का वैज्ञानिक नाम क्या है? सरोसिस, इसे ध्यान रखेंगे, पूछा गया है। सर्पों के विष ग्रंथियां किस अंग के समान कशेरुक प्राणियों के लार ग्रंथियों के होती है? ध्यान रखेंगे कि सर्पों की विष ग्रंथियां किस अंग के समान है? तो कशेरुक प्राणियों की लार ग्रंथियों के समान है। नेक्स्ट देखिए, निफेंथिस कसियाना नामक पौधे मुख्यतः भारत के किस राज्य में पाया जाता है? तो मेघालय में पाया जाता है। चट्टानों पर उगने वाले पादप क्या कहलाते हैं? शैलोद्भिद कहलाते हैं। घटपर्णी कीटभक्षी पादप के अंतर्गत आता है। इसकी पत्तियों के पर्ण फलक यानी घट में रूपांतरित हो जाता है। तो ध्यान रखेंगे घटपर्णी जो होता है आपको इस तरह से एक पादप होला इस तरह से होता है और इस तरह से इसमें रहता है, बंद करना, जो भी कीट जाता है तो बंद हो जाता है और खा के अपनी नाइट्रोजन की पूर्ति करता है। घटपर्णी ध्यान रखेंगे कीटभक्षी भी पौधा है। कौन सा प्राणी अपनी आंत में जल का संग्रहण करता है? तो ऊंट करता है, सभी लोग जानते हैं। नेक्स्ट देखिए, सबसे बड़ा अकशेरुकी जीव कौन सा है? तो कोलोसल सिक्वर्ड है। जल एवं स्थल दोनों पर रहने वाले जीवों को उभयचर, उभयचर वर्ग के अंतर्गत रखा जाता है, तो वह मेढक है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, लीची के फलों को किस शाखा के अंतर्गत रखा गया है? तो एक बीजी बेरी के अंतर्गत रखा गया है। हल्दी पौधे के तने से प्राप्त होती है तथा उसके खाने वाला हिस्सा प्रकंद कहलाता है, ध्यान रखेंगे। हल्दी किस प्रकार का उदाहरण है? तो प्रकंद का उदाहरण है। लाल मिर्च किसकी उपस्थिति के कारण तीखी होती है? तो कैप्सेसिन की उपस्थिति के कारण लाल मिर्च तीखा लगता है। नेक्स्ट देखिए, सबसे बड़ा स्तनपायी जीव कौन सा है? तो व्हेल जो है सबसे बड़ा स्तनपायी या स्तनधारी है। रेशम का कीड़ा अपने जीवन काल में किस अवस्था में वाणिज्यिक तंतु उत्पन्न करता है? तो प्यूपा अवस्था में करता है। गर्म रुधिर वाले या समतापी जंतु के शरीर का तापमान कितना होता है? तो सदैव एक समान होता है। और स्तनधारियों में ध्यान रखना है कि बकरी का जो तापमान होता है सबसे अधिक होता है उनतालीस डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट देखिए, समुद्री घोड़ा किस प्रकार के जीव का उदाहरण है? तो मछली का उदाहरण है। वह कौन सा स्तनपायी है जो अंडे देता है बच्चे नहीं? तो एकिडना जो है आपको अंडे देता है, बच्चे नहीं देता है। जानने की इच्छा प्रकट करना तथा गूढ़ चिंतन मनन करना मनुष्य को वानर गुणों से अलग करता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मानव के शरीर में पाए जाने वाली सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? तो शुक्राणु जो है सबसे छोटी कोशिका है। सील किस वर्ग का प्राणी है? तो स्तनपायी है। कॉर्क किस पेड़ से प्राप्त होती है? तो क्रोए क्वेरकस से प्राप्त होती है। डॉल्फिन किस वर्ग के अंतर्गत आते हैं? तो स्तनपायी वर्ग के अंतर्गत आते हैं। अफीम, मॉर्फिन पोस्ता के पौधे के अधपके फल से प्राप्त होती है, ध्यान रखेंगे। अफीम या मॉर्फिन पोस्ते के पौधे के अधपके फल से प्राप्त होता है। नेक्स्ट देखिए, गन्ने के रोपण में उसके किस भाग का प्रयोग किया जाता है? तना का। भारत में उत्पादन उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक होता है। लहसुन की गंध का कारण क्या है? तो सल्फर के यौगिक की उपस्थिति के कारण लहसुन में गंध होता है। शुष्क जलवायु में अनुकूलित पेड़ पौधे को क्या कहते हैं? तो मरुद्भिद कहते हैं, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, अब इसमें नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, ध्यान रखेंगे। तो अधिपादप अन्य पौधे पर क्यों निर्भर रहते हैं? तो यांत्रिक सहारे के लिए, यानी कि यांत्रिक अवलंबन के लिए। टीक और माइट किस जीव वंश से संबंधित है? तो यह मकड़ी वंश से संबंधित है, इसे ध्यान रखेंगे। जुगनू की चमक किस एंजाइम के कारण होती है? तो ल्यूसीफेरस। जुगनू की चमक किस एंजाइम के कारण होती है? ल्यूसीफेरस। सन हेम्प रे से किससे प्राप्त किए जाते हैं? तो फ्लोएम से प्राप्त किए जाते हैं, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, लेग हीमोग्लोबिन किसमें पाई जाती है? तो लेग्यूम मूल ग्रंथियों में। डार्विन की पुस्तक on the origin of species कब प्रकाशित हुई थी? तो अठारह सौ उनसठ में प्रकाशित हुई थी। यह डेट कई एग्जाम में पूछा गया, इसे आप ध्यान रखेंगे। जैव विकास के पक्ष में किस स्रोत से प्रत्यक्ष प्रमाण प्राप्त होते हैं? तो जीवाश्मों से होते हैं। जीवों के उद्विकास के संदर्भ में कौन सा अनुक्रमण सही है? तो सालामेंडर, अजगर, कंगारू। नेक्स्ट देखिए, किन कशेरुकी जीवों में कंकाल पूर्णतः अनुपस्थित होता है? तो सरीसृप में जो कंकाल नहीं होते हैं। कॉकरोच, सिल्वर फिश किस प्रकार की परिसंचरण तंत्र पाया जाता है? तो खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है किसमें? कॉकरोच और सिल्वर फिश में। स्तनपायी भ्रूण के उत्सर्जनीय उत्पाद किसके द्वारा बाहर उत्सर्जित किए जाते हैं? तो अपरा के द्वारा किए जाते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, चमगादड़ कैसा प्राणी है? तो नियत तापी प्राणी है। विज्ञान की पैलियोन्टोलॉजी नामक शाखा के अंतर्गत जीवाश्मों का अध्ययन किया जाता है। सबसे बड़ा पक्षी जो तेज गति से दौड़ सकता है परंतु उड़ नहीं सकता है, शुतुरमुर्ग है। ध्यान रखेंगे, ऑस्ट्रिच काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और सबसे बड़ा जो कोशिका होता है इसी के अंडा का कोशिका होता है। नमक युक्त मिट्टी में उगने वाले पादप हेलोफाइट कहलाते हैं, यानी कि नमकीन पौधे क्या कहलाते हैं? हेलोफाइट। अब नेक्स्ट देखिए, एंटअमीबा हिस्टोलिका नामक परजीवी मानव के किस अंग में पाया जाता है? तो आंत में पाया जाता है, ध्यान रखेंगे। लिग्निक नामक पदार्थ जमा रहता है तो जाइलम ऊतक में जमा रहता है, जो कि यह जो पौधों को जल पहुंचाता है उसी जाइलम ऊतक में लिग्निक जमा रहता है। डीएनए संश्लेषण तथा हिस्टोन प्रोटीन कोशिका चक्र की किस प्रवस्था में बनते हैं? तो यस प्रवस्था में बनते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में किस जीव का महत्व है? तो डायटम का। पपीते का पीला किस कारण से होता है? तो करिका जैंथिन की उपस्थिति के कारण पपीते का पीला रंग होता है। पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तो सभी जानते हैं तना से। किस शैवाल से आयोडीन का निर्माण होता है? तो लेमिनेरिया नामक शैवाल से, भूरी शैवाल भी जिसे कहा जाता है लेमिनेरिया को। अब नेक्स्ट देखिए, वे जीवाणु जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के यौगिकों में परिवर्तित करते हैं क्या कहलाते हैं? तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु कहलाते हैं, वो राइजोबियम होते हैं जो कि दलहनी पौधों के जड़ों में पाए जाते हैं, राइजोबियम ध्यान रखेंगे। अधिक नमक वाले अचार में जीवाणु जीवित क्यों नहीं रह पाते हैं? क्योंकि ये जीव द्रव्य कुंचित होकर मर जाते हैं। जैसे कि आपको नमक, चीनी में आप देखेंगे कि ज़्यादा दिन तक कोई मतलब खाद्य पदार्थ को रखा जा सकता है, जैसे गुलाब जामुन हो, अचार हो, कवक कोशिका में संचित होने वाला खाद्य पदार्थ कौन सा है? तो ग्लाइकोजन है। तालाब और कुओं में किस जंतु को छोड़ने से मच्छरों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है? तो गेम्बूसिया फिश, यह उसके क्या करती है कि मच्छरों के लार्वा को खा जाती है। बिस्फेनॉल यानी कि बीपीए क्या है? तो खाद्य संवेष्टन सामग्री के विकास के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला रसायन है। मृदा के प्रयोग के बिना केवल खनिज युक्त सहायता से पौधे उगाने की विधि में हाइड्रोपोनिक्स कहा जाता है। प्रतिजैविकी मुख्यतः किससे प्राप्त किए जाते हैं? तो जीवाणुओं से प्राप्त किए जाते हैं। लीमेन हॉक इसके खोजकर्ता थे जीवाणु के। और प्रथम प्रतिजैविकी, प्रथम प्रतिजैविकी कौन था? तो पेनिसिलिन था। ध्यान रखेंगे, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग इसके खोजकर्ता थे। ईस्ट कोशिका में कौन सा मुख्य विकर उपस्थित होता है? तो जाइमेस होता है। नेक्स्ट देखिए, जब एक जीन दो या दो से अधिक भिन्न भिन्न लक्षणों को एक साथ नियंत्रित करती है तो इसे क्या कहा जाता है? इसे बहुप्रभाविता का नियम कहा जाता है। क्यूनिन और कुनैन किसकी छाल से प्राप्त की जाती है? तो सिनकोना के, सभी जानते हैं, पूछा भी गया है प्रश्न। मेंडल ने अपने वंशागति नियमों को प्रतिपादित करने में किस पौधे का प्रयोग किया था? तो गार्डन पी का प्रयोग किया था। ध्यान रखने, मटर पर इन्होंने अनुसंधान किया था। ग्रेगर जॉन मेंडल 1822 से अठारह सौ चौरासी को आधुनिक अनुवांशिकी का जनक कहा जाता है। ध्यान रखेंगे, ग्रेगर जॉन मेंडल को आधुनिक अनुवांशिकी का जनक कहा जाता है। सूखा सहिष्णुता से संबंधित हार्मोन है तो एब्सिसिक अम्ल। अधिकांश एंजाइम किस ताप पर सर्वाधिक सक्रिय होते हैं? तो 20 से 35 डिग्री के मध्य। अब नेक्स्ट देखिए, प्रत्येक पेज में एक इंपॉर्टेंट प्रश्न दिया हुआ है। तो सीप, घोंघा, स्क्विड, कौड़ी, ऑक्टोपस, कटल फिश मोलस्का संघ के प्रमुख जीव हैं। तो जो मोलस्का संघ के अंतर्गत आते हैं सीप, घोंघा, स्क्विड, कौड़ी, ऑक्टोपस, कटल फिश, इसके जो मतलब कि जो इसके आपको बने रहते हैं कवक, तो यह कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं। जो कवच होते हैं ध्यान रखेंगे, जैसे कि घोंघा हो गया, ये आपको ऑक्टोपस हो गया, तो कैल्शियम कार्बोनेट के इसके कवच बने होते हैं। नेक्स्ट देखिए, अब कोशिका के बारे में देखते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इससे प्रश्न निश्चित रूप से प्रत्येक एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं। तो इसमें देखिए पहला प्रश्न, तो जैव विकास के किस कोशिकांग को ऊर्जा घर यानी कि पावर हाउस कहा जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाले पद का नाम क्रेब्स चक्र है। प्लाज्मा झिल्ली किन पदार्थों से बनी होती है? तो प्रोटीन और लिपिड से बनी होती है। कौन? प्लाज्मा झिल्ली। मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं पाई जाती है? तो यह प्लीहा में पाई जाती है, इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट देखिए, किस जीव में लिंग गुणसूत्र नहीं पाए जाते हैं? तो छिपकली में लिंग गुणसूत्र नहीं पाए जाते हैं। जंतु कोशिकाओं में अनुपस्थित होती है तो कोशिका भित्ति जंतु कोशिकाओं में नहीं पाई जाती है। उसमें क्या पाई जाती है? कोशिका झिल्ली पाई जाती है। जंतु कोशिकाओं में कोशिका झिल्ली, और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखेंगे। पीत पिंड कहाँ पाई जाती है? तो जो पीत पिंड है आपको ध्यान रखेंगे तो अंडाशय में पाई जाती है। नेक्स्ट देखिए, प्रक्रमित कोशिका मृत्यु के कोशिकीय आणविक नियंत्रण को क्या कहते हैं? तो इसको एपाप्टिक्स कहते हैं, ध्यान रखेंगे एपाप्टिक्स कहते हैं। केंद्रक के अतिरिक्त कोशिका के कोशिकांग में डीएनए उपस्थित होता है तो हरित लवक तथा माइटोकॉन्ड्रिया में। किसे कोशिका की पाचन थैली कहते हैं? तो लाइसोसोम को कोशिका की पाचन थैली कहते हैं, क्योंकि यह इसमें क्या होता है कि कोशिका को पचा देता है जो उसके अंदर जाता है, इससे उसकी मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य के किस ऊतक में जन्म के पश्चात कोशिका विभाजन नहीं होता है? तो तंत्रिका ऊतक में कोशिका विभाजन नहीं होता है। और सबसे बड़ी जो कोशिका होती है मानव शरीर की तंत्रिका तंत्र की ही कोशिका होती है। कौन सा भाग पादप तथा जंतु कोशिकाओं में पाया जाता है? तो कोशिका झिल्ली। देखिए जंतु कोशिकाओं में कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव और केंद्रक पाया जाता है। हाइपरप्लासिया का क्या अर्थ होता है? तो कोशिका के आकार में वृद्धि होना हाइपरप्लासिया कहलाता है, यानी कि आकार में वृद्धि होगा तो हाइपरप्लासिया, यानी कि हाई यानी कि ऊंचा हो जाएगा, तो वृद्धि होगा तभी ऊंचा होगा। अब नेक्स्ट देखिए, यदि चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्ले लिस्ट में जाके आप इच्छा अनुसार बुकों को देख सकते हैं, बहुत सारे बुकों को पढ़ाया जा चुका है। जीन शब्द सर्वप्रथम किसने प्रतिपादित किया था? तो जॉनसन ने। रिवर्स प्रतिलेखन की खोज किसने की थी? तो टेमिन और बाल्टीमोर ने की थी रिवर्स प्रतिलेखन की। जब एक युग्म जीन दूसरे इकाई के प्रभाव को छुपाता है तो इस प्रक्रिया को कहते हैं प्रभाविता कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, कोशिका का जीवित अंश जीव द्रव्य कहलाता है, यह किससे मिलकर बनता है? तो कोशिका द्रव्य केंद्रक द्रव्य से बनता है। कौन सा कोशिकांग प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करता है? तो राइबोसोम सभी जानते हैं। मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? छियालीस, यानी कि आपको तेईस जोड़े होती है। कौन सा तत्व, और उसमें ध्यान रखेंगे जो आपको बाईस जोड़ा तो समान होता है, लेकिन पुरुष में एक जोड़ा आपको असमान होगा और महिला में एक जोड़ा असमान होगा, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, कौन सा तत्व पौधे की कोशिका भित्ति की संरचना का घटक है? तो कैल्शियम। सबसे छोटी जीवित कोशिका कौन सी है? तो माइकोप्लाज्मा। किसे जीवन का भौतिक आधार माना जाता है? तो जीव द्रव्य को जीवन का भौतिक आधार माना जाता है। कौन सा कोशिकांग केवल वनस्पति कोशिका में उपस्थित होता है? तो हरित लवक केवल वनस्पति कोशिका में उपस्थित होता है। नेक्स्ट देखिए, द्विनाम पद्धति के जन्मदाता कौन थे? तो कैरोलस लिनियस थे। दो कोशिकाओं के मध्य पदार्थों का आवागमन किसके माध्यम से होता है? तो जीव द्रव्य जंतु के माध्यम से होता है। किस तत्व के कोशिकाओं में एकत्रित होने से रंध्र खुल जाते हैं? तो पोटेशियम के। किस कोशिकांग को ट्रैफिक पुलिस की संज्ञा प्रदान की जाती है? तो गोल्जी को ट्रैफिक पुलिस की संज्ञा इसे दी जाती है। नेक्स्ट देखिए, प्लाज्मा झिल्ली किस पदार्थ से बनी होती है? तो लाइपोप्रोटीन से। प्लाज्मा झिल्ली की रचना का यूनिट मेम्ब्रेन मॉडल किसने प्रस्तुत किया था? तो रॉबर्टसन ने प्रस्तुत किया था उन्नीस सौ उनसठ में। कोशिका भित्ति की संरचना कैसी होती है? तो पारगम्य होती है। अब देखते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट, कोशिका भित्ति की संरचना कैसी होती है? पारगम्य होती है। विश्व की सबसे छोटी कोशिका है तो माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकमा का होती है। विश्व का सबसे बड़ा कोशिका है तो शुतुरमुर्ग के अंडा का होता है विश्व का सबसे बड़ा कोशिका।
मानव शरीर में सबसे छोटी कोशिका है तो सेरिबेलम की ग्रेन्यूल सेल की कोशिका होती है सबसे छोटी कोशिका। और मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका तो अंडाणु यानी केवल स्त्रियों में होती है। और मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका होती है तो न्यूरॉन होती है, सबसे लंबी की बात हो रहा है। और पुरुषों में सबसे छोटी कोशिका शुक्राणु। देखिए महिलाओं में सबसे बड़ी कोशिका होता है अंडाणु और पुरुषों में सबसे छोटा होता है शुक्राणु, यानी कि ध्यान रखें स्पर्म। नेक्स्ट देखिए, सबसे बड़ी पादप कोशिका है तो कार्लेपो टेक्सीफोलिया की कोशिका पादप यानी कि पौधों में सबसे बड़ी कोशिका होती है कार्लेपो टेक्सोफोलिया की। अब नेक्स्ट देखिए आपको पुरुषों के शुक्राणु तथा महिलाओं के अंडाणु के निषेचन की क्रिया अंडवाहिनी में संपन्न होती है। अब पोषण देखते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। मानव शरीर में किस पोषक तत्व की कमी के कारण शरीर वृद्धि धीमी हो जाती है? तो प्रोटीन, इसकी कमी से क्वाशियोरकर भी रोग हो जाता है बच्चों में खासकर। प्रोटीन ए का मुख्य स्रोत है तो दूध है, ध्यान रखेंगे, यानी कि विटामिन ए का स्रोत क्या है? दूध है। और विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है? तो रेटिनॉल होता है। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है? रेटिनॉल, इसे आप ध्यान रखेंगे। दूध में आपको विटामिन सी और लौह तत्व नहीं पाया जाता है। प्रोटीन एवं वसा दोनों की प्रचुरता किस खाद्य पदार्थ में होती है? तो मूंगफली में होती है, ध्यान रखेंगे। और मूंगफली का उत्पादन सबसे अधिक भारत में कौन करता है राज्य? तो गुजरात। शरीर में त्वचा के नीचे विद्यमान वसा शरीर की ऊष्मा के ह्रास के लिए विरुद्ध अवरोधक का कार्य करती है। शरीर में ऊतकों का निर्माण किस पोषक तत्व से होती है? तो प्रोटीन से होती है। किस विटामिन को हार्मोन माना जाता है? तो विटामिन डी को हार्मोन कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। और विटामिन डी का खोजकर्ता कौन थे? तो हॉपकिंस थे। कौन सा एंजाइम प्रोटीनों के पाचन में सहायक है? तो ट्रिप्सिन एंजाइम प्रोटीनों का पाचन करता है। नेक्स्ट देखिए, सामान्य क्रियाशील महिला के लिए प्रोटीन की उपयुक्त दैनिक मात्रा कितनी होनी चाहिए? तो 45 ग्राम सामान्य क्रिया महिला के लिए होता है। और स्तनपान करवाने वाली माँ को प्रतिदिन आहार में लगभग 70 ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। लार किसके पाचन में सहायक होता है? तो सभी लोग जानते हैं स्टार्च को पचाता है कौन? लार। अलसी तीसी किसका प्रचुर स्रोत है? तो ओमेगा थ्री का प्रचुर स्रोत है क्या? तीसी। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर में पाचन की अधिकांश क्रिया किस अंग में संपन्न होती है? तो छोटी आंत में संपन्न होती है। मांस की तुलना में मछली को सुपाच्य और लाभदायक क्यों माना जाता है? तो माना जाता है इसलिए कि बहु बहु असंतृप्त वसा अम्ल की उपस्थिति के कारण मछली को जो एक सुपाच्य और लाभदायक भी माना जाता है। दूध किस बैक्टीरिया के कारण खराब हो जाता है? तो लैक्टोबैसिलस के कारण दूध खराब हो जाता है। फास्फोरस शरीर में अम्लीयता एवं क्षारीयता के मध्य संतुलन बनाए रखता है कौन? फास्फोरस। नेक्स्ट देखिए, पालक के पत्तों में किस पोषक तत्व की मात्रा सबसे अधिक होती है? तो लौह की मात्रा सबसे अधिक होती है। कौन सा एंजाइम दूध प्रोटीन को पचाने में सहायक है? तो रेनिन। मानव शरीर में विटामिन ए किस अंग में भंडारित होता है? तो यकृत में भंडारित होता है। अधिकांश प्राणियों के जीवित पदार्थ का लगभग 80% पदार्थ प्रोटीन ही होता है। सेब का हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व क्यों है? तो पोटेशियम का स्रोत होने के कारण। देखिए सेब का सेब का हृदय रोगियों के लिए, जो हृदय से संबंधित रोगी हैं उनके लिए सेब खाना उपयोग होता है, क्योंकि उसमें पाया जाता है आपको पोटेशियम का स्रोत पाया जाता है किसमें? सेब में। नेक्स्ट देखिए, दूध में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के अतिरिक्त कैल्शियम और पोटेशियम तत्व सम्मिलित होते हैं। प्रोटीन की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? तो सोयाबीन में पाई जाती है, ध्यान रखेंगे। अल्फा केराटिन नामक प्रोटीन शरीर के किस अंग में पाया जाता है? तो त्वचा में पाया जाता है। गेहूं में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो ग्लूटेन जो होता है गेहूं में पाया जाता है, इसको ध्यान रखेंगे, कई बार पूछा गया है। गेहूं में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो ग्लूटेन। नेक्स्ट देखिए, गाय का दूध कैरोटीन की उपस्थिति के कारण हल्के पीले रंग का होता है और भैंस का दूध होता है केसिन की उपस्थिति के कारण उजला होता है। दूध का श्वेत किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो केसिन, और जो भैंस का दूध होता है आपको हल्का सफ़ेद होता है। किसमें विटामिन सी की मात्रा सर्वाधिक होती है? तो आंवला में जो है विटामिन सी की जो सबसे मात्रा अधिक पाई जाती है, एस्कॉर्बिक अम्ल सूत्र होता है। विटामिन डी का प्रमुख स्रोत है तो सूर्य की किरणें। इसके अलावा आपको समुद्री खरपतवार और शैवाल और समुद्री मछलियाँ भी विटामिन डी का स्रोत है। किस किस विटामिनों का निर्माण हमारे शरीर में होता है? तो विटामिन जो आपको डी, ध्यान रखेंगे, विटामिन डी और बी थ्री का निर्माण जो होता है हमारे शरीरों में होता है। और कैल्सीफेरॉल विटामिन डी का रासायनिक नाम है। अब अब नेक्स्ट देखते हैं कौन सा, और देखिए विटामिन बी थ्री का नाम, रासायनिक नाम क्या है? नियासिन है, ध्यान रखेंगे। और बी फाइव का क्या नाम है? तो पेंटोथेनिक है। अब नेक्स्ट देखिए, कौन सा विटामिन किसी स्वप्न को पर्याप्त अवधि तक याद रखने में सहायक होता है? तो विटामिन विटामिन आपको बी सिक्स होगा, यानी कि बी बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या होता है? तो पैराडॉक्सिन होता है बी सिक्स का रासायनिक नाम। सब्जियों में मुख्यतः हमें प्राप्त होता है तो विटामिन प्राप्त होता है सब्जियों से, खासकर सी। एक गिलास पानी पीने से कितनी कैलोरी मिलती है? तो शून्य कैलोरी मिलती है, इससे कोई कैलोरी नहीं मिलती है। नेक्स्ट देखिए, बासमती चावल के दाने पकाने पर लंबे क्यों हो जाते हैं? तो एमाइलेज की उपस्थिति के कारण। दूध में कौन सा सैकेराइड उपस्थित होता है? तो लैक्टोज जो होता है दूध में उपस्थित सैकेराइड है। किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? तो स्कर्वी कम लेने की विटामिन सी, ध्यान रखेंगे। और विटामिन सी के खोजकर्ता कौन थे? तो आप कमेंट करके हमें बताइए। हेपेटाइटिस मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? यकृत प्रभावित करता है। नेक्स्ट देखिए, और ध्यान रखेंगे विटामिन की जो खोज हुई थी उन्नीस सौ आपको बारह में हुई थी, फंक द्वारा किया गया था, इस बात को भी आप ध्यान रखेंगे। किसके संश्लेषण में विटामिन के की विशिष्ट भूमिका होती है? तो प्रोथ्रोम्बिन के संश्लेषण में। और विटामिन की के का रासायनिक नाम क्या होता है? तो फिलोक्विनिन होता है। पौधे व जंतुओं में कार्बोहाइड्रेट का संचय किस रूप में होता है? तो पौधे में स्टार्च के रूप में तथा जंतुओं में ग्लाइकोजन के रूप में। विटामिन होते हैं तो आवश्यक कार्बनिक यौगिक जिनकी संश्लेषण शरीर में नहीं होता है, विटामिन होते हैं। नेक्स्ट देखिए, अब प्रत्येक पेज पर एक प्रश्न इंपॉर्टेंट दिया हुआ है, हम लोग उसे देखेंगे। शरीर में अवशोषित होने वाले पोषक पदार्थ से भंडारण के लिए आवश्यकता से अधिक वसा का संश्लेषण कर लिया जाता है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा इसे जूम करते हैं। कैसीमीर कैसीमीर फंक ने किस पोषक तत्व की खोज की थी? तो विटामिन की। कब? तो उन्नीस सौ आपको बारह में, कहीं कहीं ग्यारह भी देता है तो बारह ध्यान रखना है आपको। विटामिन ए से संपन्न किस खाद्य पदार्थ किस खाद्य पदार्थ से कौन से हैं? यानी विटामिन ए से संपन्न खाद्य पदार्थ कौन से हैं? यह मिस्टेक है। खाद्य पदार्थ कौन से हैं? तो कॉड यकृत तेल, शकरकैद, गाजर, पालक जो है आपको विटामिन ई से भरपूर खाद्य पदार्थ हैं। आपको ध्यान रखें, शकरकैद, गाजर, पालक और सबसे अधिक गाजर में होता है। मनुष्य में विटामिन ए की कमी रतौंधी, कमी से रतौंधी होती है। शारीरिक वृद्धि व भार में कमी, कार्निया, त्वचा में रोग उत्पन्न हो जाता है आपको विटामिन ए यानी कि रेटिनॉल की कमी से। विटामिन बी बारह रासायनिक नाम क्या होता है? साइनोकोबालामिन होता है, ध्यान रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया है। खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो विटामिन सी। घाव के भरने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? तो विटामिन सी सहायक होता है। किलोसिस नामक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन बी टू की कमी से होता है आपको किलोसिस नामक रोग। थायमिन किसका रासायनिक नाम है? तो विटामिन बी वन का नाम थायमिन है। जल में कौन सा विटामिन घुलनशील है? ध्यान रखेंगे, जल में जो घुलनशील विटामिन है आपको विटामिन बी और सी है। पेलाग्रा और स्कर्वी नामक रोग क्रमशः किस विटामिनों की कमी के कारण होते हैं? तो विटामिन बी थ्री और vitamin B six B C B C की कमी से आपको पेलाग्रा और स्कर्वी होते हैं। यानी कि जो पेलाग्रा होते हैं विटामिन बी थ्री की कमी से होते हैं और स्कर्वी होते हैं तो विटामिन सी की कमी से होते हैं। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो कैल्सीफेरॉल है विटामिन डी का रासायनिक नाम, ध्यान रखेंगे। और विटामिन ई का रासायनिक नाम है टोकोफेरॉल। नेक्स्ट देखिए, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो रिकेट्स होता है। रक्त का थक्का बनने में विटामिन के की आवश्यकता होती है, फिलोक्विनिन की। किस विटामिन की कमी से शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली तथा जनन क्षमता कम हो जाती है? तो एस्कॉर्बिक अम्ल। संक्रमण रोधी विटामिन किसे कहते हैं? तो विटामिन ए को कहते हैं। किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो विटामिन बी बारह में कोबाल्ट पाया जाता है, यानी कि साइनोकोबालामिन में कोबाल्ट होता है। नेक्स्ट देखिए, यह गुलाबी रंग का भी विटामिन होता है। अनाज के छिलके में मुख्यतः कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो थायमिन पाया जाता है, यानी विटामिन बी वन। भोजन में रेशों का महत्व क्या है? तो भोजन में रेशे की अधिकता पाचन क्रिया में सहायक होती है और सलाद वलाद खाने से रेशे प्राप्त होता है। रेशे युक्त भोजन ग्लूकोज की मात्रा कम होती है, जिससे आंतों में ट्यूमर बनने की संभावनाएं कम हो जाती है। नेक्स्ट देखिए, दीर्घमात्रिक खनिज, खनिज तत्व यानी कि सबसे जो बड़ा खनिज है जो पुरुष मनुष्य को लेना चाहिए तो कैल्शियम, यानी कि दांतों और अस्थियों की रचना, रुधिर स्कंदन और तंत्रिकाओं एवं पेशियों में कार्य में सहायक होता है कौन? कैल्शियम। स्कंदन का मतलब होता है जमना। फास्फोरस का क्या काम है हमारे शरीर में? तो दांतों और हड्डियों की रचना और अम्ल क्षार संतुलन और एटीपी और डीएनए में सहायक होता है कौन? फास्फोरस। नेक्स्ट देखिए, गंधक अनेक अमीनो अम्ल तथा कुछ हार्मोन्स एवं विटामिन का घटक होता है गंधक। पोटेशियम अम्ल क्षार संतुलन, जल संतुलन और तंत्रिकाओं की कार्यकी में सपोर्ट करता है कौन? पोटेशियम। क्लोरीन का क्या कार्य है? तो जठर रस का अम्ल क्षार और संतुलन बनाए रखता है कौन? क्लोरीन। सोडियम तो अम्ल क्षार संतुलन, जल संतुलन और तंत्रिकाओं की कार्य करता है कौन? सोडियम। नेक्स्ट देखिए, अब आगे देखते हैं आपको मैग्नीशियम, तो ग्लाइकोलाइसिस तथा एटीपी पर आश्रित अनेक उपापचयी क्रियाओं के एंजाइमों का सहघटक है। अब देखते हैं आपको खनिज और प्रमुख स्रोत। तो केला और खजूर से हमें क्या मिलता है? तो लौह तत्व मिलता है। केला खजूर से क्या मिलता है? लौह। पालक, पालक से आपको पोटेशियम मिलता है और इस सबसे अधिक पालक से तो लोहा ही मिलता है, ध्यान रखेंगे लोहा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पालक से क्या मिलता है? लोहा। पोटेशियम दिया है, आप उसे देख लेंगे। आयोडीन, तो आयोडीन युक्त सामान्य नमक मिलता है, यानी कि सामान्य नमक से आयोडीन मिलता है। दूध एवं अंडे से कैल्शियम मिलता है और दूध से फास्फोरस भी मिलता है। कौन सा तत्व किडनी में पथरी बनने से रोकता है? तो मैग्नीशियम जो है आपको किडनी में पथरी बनने से रोकता है। कौन सा फल स्कर्वी रोग के उपचार में उपयोगी है? तो आंवला जो है आपको उपयोगी है, क्योंकि स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है, सबसे अधिक पाया जाता है आंवला में। नेक्स्ट देखिए, एक संतुलित आहार में विभिन्न पोषक तत्व किस अनुपात में होने चाहिए? तो प्रोटीन आधा होना चाहिए और पचास परसेंट प्रोटीन होना चाहिए, पच्चीस परसेंट वसा होना चाहिए और ध्यान रखेंगे और तीन बटा पाँच कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए, यानी कि आपको साठ परसेंट इसमें होना चाहिए, क्या कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए। किस पोषक तत्व से प्रति ग्राम सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? वसा होती है। किसकी कमी से क्रिटिनिज्म यानी मंद बुद्धि एवं बौना रोग हो जाता है? तो आयोडीन की कमी से। कौन सा विटामिन शरीर को रोगों से प्रतिरक्षा प्रदान करता है? विटामिन ए करता है। नेक्स्ट देखिए, विटामिन डी की अनुपस्थिति से शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाती है। विटामिन और विटामिनों के कार्य देखते हैं जो कि इससे निश्चित रूप से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखिए इसमें देखते हैं, विटामिन उपापचयी प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और ये विभिन्न रोगों से शरीर की रक्षा करते हैं। कौन? विटामिन। तो विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? आपको रेटिनॉल है। और स्रोत क्या है? तो कैरोटीन युक्त फल, यकृत और आपको आंतरीय श्लेष्मा की कोशिकाएं। और इसका कमी से प्रभाव क्या होता है विटामिन ए की कमी से? तो कार्निया मतलब आँख का जो होता है त्वचा की कोशिकाओं का विकास अवरुद्ध हो जाता है, आँख में मतलब कि ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है।
और कायिक प्रभाव तो दृष्टि रंगों का संश्लेषण, एपिथेलियम स्तरों की वृद्धि, आपको क्या रासायनिक नाम याद रखना है और इसके कमी से रोग याद रखना है। विटामिन डी का रासायनिक नाम होता है आपको कैल्सीफेरॉल होता है और इससे रोग होता है सूखा रोग, जिसे ऑस्टियोमलेशिया भी कहा जाता है। वयस्कों में रिकेट्स और बच्चों में होता है। देखें सूखा रोग ऑस्टियोमलेशिया ये वयस्कों में होता है, रिकेट्स रोग किस में होता है? यह बच्चों में होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखेंगे। और मक्खन, यकृत, यकृत और मछली का तेल में विटामिन डी पाया जाता है। विटामिन ई का रासायनिक नाम टोकोफेरॉल होता है, सभी का रासायनिक नाम आपको याद होना चाहिए। और इससे आपको जनन क्षमता में कमी होता है और एपिथेलियम कमजोर हो जाता है, टोकोफेरॉल इसका रासायनिक नाम। विटामिन के फिलोक्विनोन होता है और आपको ध्यान रखना है चोट, चोट पर रक्त का थक्का न जमना और अधिक रक्त, यानी सामान्य रूप से अगर चोट लगता है तो ब्लड उससे जम जाता है, लेकिन ज़्यादा लगेगा तो नहीं होगा, इलाज ही होगा उसका। और यह देखिए ए डी ई के जो है आपको वसा में घुलनशील विटामिन है, इसे आप ध्यान रखेंगे। वसा में कौन घुलनशील विटामिन है तो आपको ध्यान रखना है ए डी ई के। अब देखते हैं जल में घुलनशील विटामिन कौन कौन से हैं और उसके प्रमुख कार्य क्या हैं। तो देखिए विटामिन बी वन थायमिन जिसे कहा जाता है, तो यह बेरी बेरी रोग इससे हो जाता है और फलियां, सोयाबीन, अंडा, मांस और अनाज इससे प्राप्त होता है। विटामिन बी टू राइबोफ्लेविन इसका रासायनिक नाम होता है और किलोसिस इससे रोग होता है। पनीर, अंडा, ईस्ट, हरी सब्जियां इससे प्राप्त होता है vitamin B two. Vitamin B three nicotine अम्ल होता है, कहीं कहीं आपको नियासिन भी देता है, तो ध्यान रखेंगे। तो ईस्ट, मांस, यकृत, मछली इससे प्राप्त होता है, विटामिन बी थ्री प्राप्त होता है। और पेलाग्रा रोग हो जाता है विटामिन बी थ्री की कमी से। विटामिन बी फाइव पैंटोथेनिक अम्ल होता है विटामिन बी फाइव का, और चर्म रोग, वृद्धि कम, बाल सफ़ेद, जनन क्षमता कम होता है। विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम पायराडॉक्सिन होता है, रक्त क्षीणता, चर्म रोग होता है आपको विटामिन बी सिक्स की कमी से। विटामिन बी सेवन बायोटिन होता है, चर्म रोग, बालों का झड़ना आपको विटामिन बी सेवन से होता है। और इस प्राप्त किससे होता है तो मांस, गेहूं, अंडा, मूंगफली, चॉकलेट और सब्जी, फल। चॉकलेट महंगा वाला चॉकलेट, ये नॉर्मल चॉकलेट नहीं। नेक्स्ट देखिए विटामिन बी नाइन का जो रासायनिक नाम होता है फॉलिक अम्ल होता है, फॉलिक अम्ल समूह से है और यह रक्त क्षीणता में वृद्धि में कमी होता है इसकी कमी से। और यह पाया जाता है आपको हरी पत्तियाँ, हरी पत्तियाँ यकृत सोयाबीन में पाया जाता है। विटामिन बी बारह साइनोकोबालामिन इसका रासायनिक नाम होता है और रक्त क्षीणता और तंत्रिका तंत्र के विकार में यह कार्य इसकी कमी से हो जाता है, ध्यान रखेंगे। और विटामिन सी एस्कॉर्बिक अम्ल, आंवला, नींबू, खट्टे फल जितने भी होंगे विटामिन सी पाया जाएगा और सबसे अधिक आपको पाया जाएगा किसमें, आंवला में। और स्कर्वी रोग और मसूड़ों में सूजन हो जाता है विटामिन सी की कमी से। और यह सभी जो विटामिन आपको ध्यान रखना है जल में घुलनशील विटामिन थे, यानी विटामिन बी समूह ध्यान रखेंगे। विटामिन बी सी ये सब क्या है, जल में घुलनशील है, तो विटामिन बी सी में तो बहुत ज़्यादा आ गया, इसको ध्यान रखेंगे। विटामिन के का रासायनिक नाम फिलोक्विनोन है, जिसका कार्य रक्त का स्कंदन करना, यकृत में प्रोथ्रोम्बिन का निर्माण करना है। इसका तात्पर्य होता है कि जब चोट लगता है, ब्लड निकलने लगता है तो उसको जमा देता है, हल्का चोट रहेगा तब, ज़्यादा की बात नहीं हो रहा है।
पादपों में किस रचना के द्वारा जल ऊपर चढ़ता है? तो जाइलम के द्वारा, जो इस तरह से पौधे रहते हैं आपको जाइलम के द्वारा जल पत्तियों तक चढ़ता है। एक बीज किसके अभाव में अंकुरित हो सकता है? तो ये पर्याप्त प्रकाश के, प्रकाश की कोई आवश्यकता नहीं है। प्रकाश संश्लेषण की दर किस प्रकाश में अधिक होती है? तो लाल रंग के प्रकाश में अधिक होती है। नेक्स्ट देखिए, जीवाणुओं द्वारा नाइट्रेट को वायुमंडलीय नाइट्रोजन में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो विनाइट्रीकरण कहते हैं। किस क्रिया के दौरान सौर ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है? तो प्रकाश संश्लेषण काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वृद्धि रोधक के रूप में कार्य करते हैं तो एब्सिसिक अम्ल और इथाइलिन, ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए, पुष्पित पौधे के बीज किसके बने होते हैं? तो भ्रूण खाद्य संग्रह और आवरण से बने होते हैं। प्रकाश संश्लेषण पादप के किस कोशिका का होता है? क्लोरोप्लास्ट का होता है, ध्यान रखेंगे। यदि हम केचुए और जोंक पर नमक छिड़कते हैं तो वह क्यों मर जाते हैं? परासरण प्रघात के कारण ही मर जाते हैं, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, कौन सी फसल मिट्टी को अतिरिक्त नाइट्रोजन प्रदान करती है? तो मटर, ध्यान रखेंगे। इसमें आपको राइजोबियम नामक जीवाणु पाया जाता है, उससे नाइट्रोजन पूर्ति हो जाता है। कौन सा तत्व पौधे के विकास में आवश्यक नहीं है? तो सोडियम आवश्यक नहीं है। वर्मी कंपोस्ट क्या है? तो कार्बनिक जैव उर्वरक है, ध्यान रखेंगे, यह केचुआ से बनाया जाता है। किस पौधे को औषधीय भारतीय चिकित्सक कहा जाता है? तो सभी लोग जानते हैं आंवला को कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, अफीम पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है? तो फूल से प्राप्त किया जाता है। सबसे पहले बनने वाले प्राथमिक जाइलम तत्व को क्या कहते हैं? तो प्रोटोजाइलम कहते हैं, सबसे पहले बनने वाले। कॉफी पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? तो बीज से। किससे? बीज से। रेशम के कीट सामान्यतः किस पेड़ पर पाले जाते हैं? तो शहतूत पर पाले जाते हैं, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश संश्लेष, अब उसमें नीचे है उसको देखेंगे बाद में। और नेक्स्ट देखते हैं आपको, तो भूमि की उर्वरता को घटाने वाला जीवाणु कौन सा है? तो थाइलोबैसिलस डिनाइट्रिफिकेशंस है आपको उर्वरता को घटाने वाला जीवाणु, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, थाइलोबैसिलस डिनाइट्रिफिकेशंस फिकेंस। जीवाणु में प्रकाश संश्लेषण क्रिया में हाइड्रोजन दाता सामान्यतः कौन होता है? तो हाइड्रोजन सल्फाइड होता है, एच टू एस। किस समूह के पौधे के जीवन चक्र में दो स्वतंत्र पीढ़ियों का एकांतरण होता है? तो टेरिडोफाइटा में, ध्यान रखेंगे, जीवन चक्र में स्वतंत्र पीढ़ियों का एकांतरण होता है। वायु प्रदूषण के सूचक हैं तो लाइकेन जो या मॉस जो हैं वायु प्रदूषण के सूचक हैं। नेक्स्ट देखिए, अंडाशय विहीन पुष्पोद्भिद क्या कहलाते हैं? तो जिम्नोस्पर्म कहलाते हैं। बरगद की शाखाओं से निकलने वाली जड़ों को क्या कहा जाता है? तो स्तंभ मूल कहा जाता है। परजीवी पौधे अपने पोषद से किस अंग द्वारा भोजन का अवशोषण करते हैं? तो चुस्कांग द्वारा करते हैं, ध्यान रखेंगे। किस प्रकार के पौधे की जड़ों में द्वितीयक वृद्धि पाई जाती है? तो द्वितीयक वृद्धि जो पाई जाती है, ध्यान रखेंगे, आपको द्विबीजपत्री पौधे में पाई जाती है। नागफनी में पत्तियां किसमें रूपांतरित होती है? कांटों में होती है। गेहूं, धान, जौ में कैसी जड़ें पाई जाती है? तो तंतुमय जड़ें पाई जाती है। नेक्स्ट देखिए, रेशेदार जड़ तंत्र किन पौधों में पाया जाता है? तो प्रायः एक बीजपत्री पौधे में पाया जाता है। कौन सा मरुद्भिद पौधा उत्तर प्रदेश के मैदानी क्षेत्रों में पाया जाता है? तो एकिसिया का पौधा जो है आपको पाया जाता है, ध्यान रखेंगे। पुष्प का सहायक अंग किसे कहा जाता है? तो बाह्य दलपुंज एवं दलपुंज को कहा जाता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए, पादप प्रयोग योग भाग, तो लहसुन प्याज जो है शकलकंद के उदाहरण है। लहसुन और प्याज किसके उदाहरण है? शकलकंद के। हल्दी अदरक प्रकंद के उदाहरण है और अरबी जिमीकंद घन कंद के उदाहरण है। आलू कंद और स्तंभ कंद के। इससे प्रश्न पूछे जाते हैं, फिर से देख लीजिए। लहसुन प्याज शकलकंद के, हल्दी अदरक प्रकंद के और अरबी जिमीकंद घन कंद के उदाहरण है और आलू कंद एवं स्तंभ कंद के। हार्मोन्स विकार से भिन्न है क्योंकि हार्मोन्स उपापचयी क्रियाओं में पूर्णतया प्रयुक्त होते हैं। नेक्स्ट देखिए, जीवाणु में प्रकाश संश्लेषण उच्च पादपों से भिन्न होता है क्योंकि इसमें O2 का निष्कासन नहीं होता है। प्याज किसका परिवर्धित रूप है? तो तने का, इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया केवल दृश्य प्रकाश में होती है, जो कि इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं आपको कंकाल तंत्र, जो कि इंपॉर्टेंट है। मानव भ्रूण में हृदय स्पंदन कब प्रारंभ होता है? तो विकास के चौथे पांचवें सप्ताह में भ्रूण स्पंदन करने लगता है। मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? तो उनतीस होती है। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ स्थित होता है? तो कशेरुकी रज्जु में होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, वयस्क मानव में कितनी अस्थियां होती है? तो दो सौ छह अस्थियां होती है। नाखून काटते समय दर्द नहीं होता क्योंकि नाखून मृत कोशिकाओं के द्रव्य द्वारा बने होते हैं जिनमें रक्त संचरण नहीं होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको, हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग कौन सा है? तो दंतवल्क है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, शल्य क्रिया में ऑर्थोप्लास्टी का कार्य है तो जोड़ का प्रतिस्थापन, ध्यान रखना है करना। मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कान की होती है जिसे स्टेपिस कहा जाता है। मानव शरीर की सबसे लंबी अस्थि है कौन सी है? तो फीमर है। नेक्स्ट देखिए, कशेरुकी रज्जु में कितने जोड़ी तंत्रिकाएं होती है? तो इकतीस जोड़ी तंत्रिकाएं होती है। मनुष्य के शरीर में पसलियों को कितने जोड़े पाए जाते हैं? तो आपको बारह जोड़े पाए जाते हैं, ध्यान रखना है। मानव शरीर में डिंबवाहिनी नली में शुक्राणु डिंब को निषेचित करता है। देखिए, मानव शरीर में डिंबवाहिनी नली में शुक्राणु डिंब को निषेचित करता है। नेक्स्ट देखिए, वयस्क मानव के शरीर में जल का प्रतिशत कितना होता है? तो पैंसठ प्रतिशत होता है। अस्थि एवं दंत हेतु क्या आवश्यक है? तो कैल्शियम और फास्फोरस। मानव शरीर की सबसे मजबूत पेशियां कौन सी है? तो जबड़ों की पेशियां जो है मजबूत है। नेक्स्ट देखिए, परिवर्धनशील भ्रूण की शुष्कन से कौन सा रक्षा करता है? उल्ब रक्षा करता है परिवर्धनशील भ्रूण की शुष्कन से। मानव के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो बीस दांत जो हैं आपको दो बार विकसित होते हैं, एक बार दूध के दांत टूट जाते हैं तो दूसरी बार विकसित होते हैं। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर की सबसे बड़ी गुहा कौन सी है? तो कोलम या स्प्ले स्प्लैंकिंग स्प्लैंकनिक गुहा है, ध्यान रखेंगे सबसे बड़ी गुहा। त्वचा पर चोट लगने के बाद इसका पुनरुद्भवन किसके द्वारा होता है? तो घनाकार उपकला के द्वारा होता है। कंडरा किसको जोड़ती है? पेशी की अस्थि से। देखिए आपको टेंडन जो होता है पेशी को अस्थि से जोड़ती है और लिगामेंट्स जो होता है अस्थि को अस्थि से जोड़ता है। यानी स्नायु जो है आपको स्नायु अ में आ रहा है ना, स्नायु तो पढ़ेंगे नहीं, स्नायु पढ़ेंगे तो स्नायु अस्थि से अस्थि, कंडरा पेशी से अस्थि, पेशी से अस्थि, यानी कि टेंडन जो होता है पेशी से अस्थि, दोनों याद रखना है, हिंदी भी याद रखना है और अंग्रेजी भी याद रखना है क्योंकि दोनों एग्जाम में पूछे गए हैं। स्नायु और कंडराएं कैसे उत्तक हैं? तो संयोजी उत्तक हैं, ध्यान रखना है। और रक्त भी एक क्या है? रक्त जो है आपको संयोजी उत्तक है। स्तनियों की अस्थि उपास्थि से क्यों भिन्न क्यों भिन्न कैसे होती है? तो हवर्सियन नलिकाओं के कारण होती है। अस्थि और मैट्रिक्स किस प्रोटीन का बना होता है? तो ओसिन का बना होता है अस्थि और मैट्रिक्स। अस्थियों को कठोर बनाने वाले लवण मुख्यतः क्या होते हैं? तो कैल्शियम और मैग्नीशियम के फास्फेट होते हैं अस्थियों को कठोर बनाने वाले लवण। अब नेक्स्ट देखिए, कौन लसिका में किन रुधिराणुओं की अनुपस्थिति होती है? तो लाल रुधिराणुओं की अनुपस्थिति होती है आरबीसीएस की। कौन सा प्रोटीन त्वचा, बाल, नाखून, सींग, खुर के निर्माण में सहायक है? कीरेटिन होता है। अस्थियों में कौन सा प्रोटीन पाई जाती है? ओसिन पाई जाती है, ध्यान रखेंगे। अस्थियों में मुख्यतः कौन से अकार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं? तो कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के फास्फेट पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, मज्जा गुहा का निर्माण किस प्रकार की कोशिकाएं करती है? तो ऑस्टियोक्लास्ट की कोशिकाएं करती है। अस्थियों का निर्माण किन ऊतकों से होता है? तो संयोजी ऊतकों के निर्माण से होता है। शिशुओं में कुल कितनी अस्थियां पाई जाती है? तो तीन सौ अस्थियां पाई जाती है। मानव शरीर के किस अंग में सबसे अधिक अस्थियों की संख्या होती है? तो हाथ में अधिक होती है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए, किस प्रकार की संधियों द्वारा हमारी खोपड़ी की अस्थियां परस्पर जुड़ी होती है? तो अचल संधि द्वारा जुड़ी होती है। मनुष्य के कंकाल में कब्जा संधि का एक का एक उत्कृष्ट उदाहरण किन अस्थियों की संधि में मिलता है? तो अलना एवं ह्यूमरस में मिलता है। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य की श्रेणी मेखला में तीन अस्थियां इस्चियम, इलियम, प्यूबिस उपस्थित होती है। मनुष्य की श्रेणी मेखला में तीन अस्थियां इस्चियम, इलियम और प्यूबिस उपस्थित होती है। अब पाचन तंत्र देखते हैं, डाइजेस्ट सिस्टम जो कि इंपॉर्टेंट है। तो इसमें देखिए पहला प्रश्न देखते हैं, आपको थोड़ा सा इसे जूम कर लेते हैं।
लार किसके पाचन में सहायक होती है? तो स्टार्च के पाचन में सहायक होती है। वसा का पाचन करने वाले लाइपेज नामक एंजाइम किस अंग द्वारा स्रावित होते हैं? तो अग्नाशय द्वारा स्रावित होते हैं। लाइपेज द्वारा वसा के जलीय अपघटन के पश्चात क्या प्राप्त होता है? तो वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल प्राप्त होता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखते हैं आपको, कौन सा पाचक हार्मोन छोटी आंत से स्रावित होता है? तो सिक्रेटिन। पित्त का संचयन कहाँ होता है? पित्ताशय में। पित्त का निर्माण यकृत में होता है। यह वसा को वसीय अम्लों को तोड़कर पाचन में सहायता करता है। किस अंग में प्रोटीन्स का पाचन पूर्ण होता है? तो आंत में जो होता है प्रोटीन पचता है कहाँ है? आंत में, ध्यान रखना है। अमाशय की भित्ति से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? तो गैस्ट्रिन। लार का टायलिन एंजाइम किस माध्यम में क्रियाशील होता है? तो हल्के अम्लीय माध्यम में। अमाशय की दीवार का पेशीय संकुचन क्या कहलाता है? तो क्रमानुकुंचन कहलाता है। नेक्स्ट देखिए, पाचन तंत्र के लिए किस रस में कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है? तो पित्त में। कार्बोहाइड्रेट किस रूप में शरीर में संग्रहित होता है? तो ग्लाइकोजन के रूप में होता है। अमाशय में भोजन के जीवाणु को कौन नष्ट करता है? तो ये सेल नष्ट करता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ध्यान रखेंगे अमाशय में। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर की किस संरचना में कृमि रूप परिशेषिका पाई जाती है? तो बड़ी आंत में पाई जाती है। मानव शरीर का वह अंग जो ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट का भंडारण करता है तो यकृत करता है, यानी ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट का भंडारण कौन करता है? यकृत। एक स्तनधारी में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? यकृत होती है स्तनधारी में सबसे बड़ी ग्रंथि। नेक्स्ट देखिए, और स्तनधारी में सबसे बड़ा अंग कहा जाए तो वह त्वचा ही होगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। और मनुष्य में ही त्वचा होता है। अग्नाशय मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। ग्रंथि की बात आएगी तो अग्नाशय दूसरी है और यकृत पहली है। पीलिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो यकृत प्रभावित होता है। पाचन क्रिया के समय आहार नाल में स्टार्च का अंतिम उत्पाद क्या है? तो ग्लूकोज है, ध्यान रखेंगे। कॉड मछली की यकृत तेल में कौन सा विटामिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो विटामिन ए पाया जाता है, यानी कि आपको रेटिनॉल पाया जाता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, मम्स गलसुआ पैरामिक्सो वायरस द्वारा फैलाई जाने वाली बीमारी है जिसमें पैरोटिड ग्रंथि में सूजन, जलन व दर्द होने लगता है। लैंगरहैंस की दीपिकाएं किस अंग में उपस्थित होती है? तो अग्नाशय में उपस्थित होती है। मानव शरीर में किस एक अंग से हार्मोनों के साथ साथ पाचक एंजाइमों का भी स्रावण होता है? तो अग्नाशय से होता है। नेक्स्ट देखिए, जठर ग्रंथियां किस अंग में पाई जाती है? अग्नाशय में पाई जाती है। यकृत द्वारा किस प्रोटीन का संश्लेषण व संग्रह किया जाता है? फाइब्रिनोजेन और प्रोथ्रोम्बिन में किया जाता है। यकृत में उपस्थित कौन सा पदार्थ मानव शरीर में रक्त को जमने से रोकता है? हिपेरिन कहता है। हिपेरिन कि यकृत में उपस्थित कौन सा पदार्थ मानव शरीर में रक्त को जमने से रोकता है? यदि हिपेरिन की मात्रा बढ़ रही है तो चोट लगने पर जो रक्त बहेगा, स्राव होगा, वह नहीं जम पाएगा। लंबे समय तक उपवास रखने का सर्वाधिक प्रभाव शरीर के किस अंग पर पड़ता है? तो वृक्क पर पड़ता है, ध्यान रखना है। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो छोटी आंत में संपन्न होता है।
मानव शरीर में छोटी आंत होती है तो अवशोषण के लिए होती है। सबसे ज़्यादा यदि रक्त जो अवशोषण किया जाता है वह छोटी आंत से ही किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, मानव शिशु के जन्म लेने के छः महीने पश्चात दांत निकलना प्रारंभ होते हैं। ध्यान रखेंगे। किस अंग के द्वारा रक्त से यूरिया पृथक किया जाता है? वृक्क से किया जाता है। इंसुलिन में कौन सी धातु उपस्थित होती है? जस्ता उपस्थित होती है। नेक्स्ट देखिए, मानव शिशुओं में सर्वप्रथम मध्यवर्ती इंसाइजर दांत निकलता है, ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको, लार किसके पाचन में सहायक होती है? तो स्टार्च के पाचन में सहायक होती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखना है। वसा का पाचन करने वाले लाइपेज नामक एंजाइम किस अंग द्वारा स्रावित होते हैं? तो अग्नाशय द्वारा स्रावित होते हैं। लाइपेज एंजाइम कहाँ से स्रावित होता है? तो अग्नाशय से। लाइपेज द्वारा वसा के जलीय अपघटन के पश्चात क्या प्राप्त होता है? तो वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल। जलीय अपघटन के पश्चात क्या प्राप्त होता है? तो वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल। कौन सा पाचक हार्मोन छोटी आंत से स्रावित होता है? तो सिक्रेटिन जो होता है छोटी आंत से स्रावित होता है। नेक्स्ट देखिए, पित्त का संचय, पित्त का संचयन कहाँ होता है? पित्ताशय में होता है। पित्त यानी बाइल का निर्माण यकृत लीवर में होता है। यह वसा को वसीय अम्लों यानी कि फैटी एसिड में तोड़कर पाचन में सहायता करता है। ध्यान रखेंगे। किस अंग में प्रोटीन्स का पाचन पूर्ण होता है? तो आंत में जो होता है प्रोटीन का पाचन पूर्ण होता है। अमाशय की भित्ति से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? तो गैस्ट्रिन जो होता है अमाशय की भित्ति से स्रावित होता है। नेक्स्ट देखिए, लार का टैलिन एंजाइम किस माध्यम में क्रियाशील होता है? तो हल्के अम्लीय माध्यम में होता है टैलिन एंजाइम आपको क्रियाशील होता है। अमाशय की दीवार का पेशीय संकुचन क्या कहलाता है? तो क्रमानुकुंचन कहलाता है। पाचन तंत्र, पाचन तंत्र के किस रस में कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है? तो पित्त में पाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, कार्बोहाइड्रेट किस रूप में शरीर में संग्रहित होता है? तो ग्लाइकोजन के रूप में होता है। आमाशय में भोजन के जीवाणु को कौन नष्ट करता है? तो एसीएल करता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल करता है। मानव शरीर की किस संरचना में कृमि रूप परिशेषिका पाई जाती है? तो बड़ी आंत में पाई जाती है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर का वह अंग जो ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को भंडारण करता है, यकृत। एक स्तनधारी में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? यकृत होती है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए, अग्नाशय मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। पीलिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? यकृत प्रभावित होता है। पाचन क्रिया के समय आहार नाल में स्टार्च अंतिम उत्पाद क्या है? तो ग्लूकोज है, ध्यान रखना है। कॉड मछली की यकृत तेल में कौन सा विटामिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो विटामिन ए पाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, मम्स गलसुआ पैरामिक्सो वायरस द्वारा फैलाई जाने वाली बीमारी है जिसमें पैरोटिड ग्रंथि में सूजन, जलन व दर्द होने लगता है। लैंगरहैंस की दीपिकाएं किस अंग में उपस्थित होती है? तो अग्नाशय में उपस्थित होती है। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर में किस एक अंग में हार्मोन के साथ साथ पाचक एंजाइमों का भी स्रावण होता है? अग्नाशय में होता है। जठर ग्रंथियां किस अंग में पाई जाती है? अग्नाशय में पाई जाती है। यकृत द्वारा किस प्रोटीन का संश्लेषण व संग्रह किया जाता है? तो फाइब्रिनोजेन और प्रोथ्रोम्बिन का जो संश्लेषण है यकृत द्वारा, यकृत द्वारा किस प्रोटीन का संश्लेषण किया जाता है? तो यकृत द्वारा किया जाता है, ध्यान रखेंगे। इसका फाइब्रोजिन और प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन का संश्लेषण यकृत द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, यकृत में उपस्थित कौन सा पदार्थ मानव शरीर में रक्त को जमने से रोकता है? तो हिपेरिन रोकता है। लंबे समय तक उपवास रखने का सर्वाधिक प्रभाव शरीर के किस अंग पर पड़ता है? तो वृक्क पर पड़ता है। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो छोटी आंत में संपन्न होता है। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर में छोटी आंत होती है तो अवशोषण के लिए होती है। मानव शिशु के जन्म लेने के छः महीने पश्चात दांत निकलना प्रारंभ होता है। किस अंग के द्वारा रक्त से यूरिया पृथक किया जाता है? तो वृक्क यानी किडनी के माध्यम से यूरिया को अलग किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, इंसुलिन में कौन सी धातु उपस्थित होती है? जस्ता उपस्थित होती है। नेक्स्ट देखिए, मानव शिशुओं में सर्वप्रथम मध्यवर्ती इंसाइजर दांत निकलता है, काफी इंपॉर्टेंट, उत्सर्जन तंत्र। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर में यूरिया का निर्माण किस अंग में होता है? तो यकृत में होता है। एल्कोहल के निराविषण के लिए कौन सा मानव अंग उत्तरदायी है? तो यकृत है, ध्यान रखेंगे, यकृत ही सबसे ज़्यादा एल्कोहल से प्रभावित होता है। मनुष्य के शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? रक्त अपोहन यानी कि डायलिसिस। मानव शरीर में उत्सर्जित सर्वाधिक विषाक्त पदार्थ कौन सा है? तो अमोनिया होता है, ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट देखिए, मूत्र की मात्रा नियंत्रक है तो एडीएच एवं एल्डोस्टेरोन है। एक वयस्क स्वस्थ मनुष्य द्वारा एक दिन में उत्सर्जित मूत्र की मात्रा कितनी होती है? तो लगभग एक दशमलव पाँच लीटर होती है। कौन सी अवधि मूत्र के स्राव को प्रोत्साहित करती है? तो डायूरेटिक। विल्स रोग में कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो वृक्क जो होता है विल्स रोग में प्रभावित होता है। नेक्स्ट देखिए, हेमिकार्डेटा संघ के जीवों में किस अंग के द्वारा उत्सर्जन होता है? तो कोशिका गुच्छ में होता है। विभिन्न जंतुओं में यूरिया उत्सर्जी अंग हैं, जंतु और उत्सर्जी अंग। तो मनुष्य में जो यूरिया निकलता है वृक्क के माध्यम से, और अमीबा में त्वचा यानी सतह के रिक्तिका से होता है। नेक्स्ट देखिए, केचुआ उत्सर्जिकाएं हैं, झींगा मछली हरित ग्रंथियां हैं, और फीता कृमि फ्लेम कोशिकाएं हैं, ऑर्थोपोडा मैलपीगी नलिकाएं हैं, और सिलेंट्रेटा जो है त्वचा सतह से अपन यूरिया निकालता है। ऑर्थोपोडा मैलपीगी नलिकाएं से निकालता है, फीता कृमि फ्लेम कोशिकाएं से यूरिया निकालता है, झींगा मछली हरित ग्रंथियां से। अब नेक्स्ट देखिए, वृक्क में पथरी यानी किडनी स्टोन यूरिक अम्ल, कैल्शियम ऑक्सलेट तथा कैल्शियम फास्फेट के कारण बनती है। यानी कि आपको जो यूरिक अम्ल, वृक्क में पथरी होती है, किडनी स्टोन होती है, यूरिक अम्ल, कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम फास्फेट से होती है। गुर्दे का कार्यात्मक इकाई क्या है? सभी लोग जानते हैं नेफ्रॉन है। नाखूनों में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो कीरेटिन पाया जाता है नाखूनों में प्रोटीन, ध्यान रखना है। जो स्पीडी साइंस 2022 का है, बासठ सेट जो दिया है, प्रत्येक में चालीस सैंतीस प्रश्न दिए हैं, बासठ सेट का मास्टर वीडियो बना दिया गया है चैनल पर, आप उसे भी जाके देख सकते हैं, बहुत ही उपयोगी होगा एग्जाम के लिए। और जो मॉडल सेट है लास्ट में जो स्पीडी साइंस के दिया है, उसका भी 255 जो मॉडल सेट है उसको भी बना दिया गया, आप उसे भी देख सकते हैं। वृक्कों के वृक्कों के काम करने में रक्त के यूरिया की मात्रा बढ़ जाती है, इसे कहते हैं तो यूरीमिया कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य में किस प्रकार का उत्सर्जन पाया जाता है? तो यूरियोटोलिक उत्सर्जन किसमें पाया जाता है? मनुष्य में। यूरोक्रोम का निर्माण कैसे होता है? तो लाल रुधिर कणिकाओं के हीमोग्लोबिन से। वृक्क से प्रति मिनट औसत रक्त प्रवाह कितना होता है? तो एक से यानी कि एक हज़ार से बारह सौ आपको एम एल होगा प्रति मीटर, प्रति मीटर यानी कि एक दशमलव एक से दो लीटर प्रति मीटर होगा, यानी कि एक हज़ार से बारह सौ एम एल प्रति मीटर। वृक्क नलिकाओं के दूरस्थ कुंडलिक भा, भाग से मुख्यतः किसका पुनरावशोषण होता है? तो यह होता है, आपको ध्यान रखना है, सोडियम क्लोराइड का, यानी कि वृक्क नलिकाओं के दूरस्थ कुंडलित भाग से मुख्यतः किसका पुनरावशोषण होता है? तो सोडियम क्लोराइड का। वृक्क के चारों ओर पाए जाने वाले झिल्ली नुमा आवरण को क्या कहते हैं? तो पेरिटोनियम कहते हैं। आपको ध्यान रखना है वृक्क के चारों ओर पाए जाने वाले झिल्ली नुमा आवरण को। नेक्स्ट देखिए, वह बीमारी जिसमें मूत्र के साथ रक्त आता है हिमोटूरिया कहलाता है। शरीर में रक्त, शरीर में संपूर्ण रक्त किसके माध्यम से शुद्ध होता है? तो वृक्क के माध्यम से। केचुआ मुख्य रूप से अमोनोटेलिक अमोनिया उत्सर्जक जंतु है, किंतु पर्याप्त जल न प्राप्त होने पर यह यूरियोटेलिक यूरिया उत्सर्जित हो जाता है। कौन? केचुआ। यानी कि आपको अमोनिया उत्सर्जक जंतु है, लेकिन जब जल नहीं मिलेगा तो यूरियोटेलिक यानी कि यूरिया उत्सर्जित करने लगेगा। कौन? केचुआ। कशेरुकी जंतुओं में उत्सर्जी अंग है तो उत्सर्जी अंग और उत्सर्जी पदार्थ। तो वृक्क यानी किडनी, तो रुधिर से मूत्र में अत्यधिक जल व नाइट्रोजनी अपशिष्ट पदार्थ जैसे यूरिया आदि का उत्सर्जन आपको किडनी के माध्यम से होता है। फेफड़े, तो अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करता है, फेफड़ा का कार्य है, उत्सर्जी अंग है। यकृत जो उत्सर्जी अंग है, आपको ध्यान रखना, नाइट्रोजनी पदार्थों का निष्कर्षण करता है यकृत। अब नेक्स्ट देखिए, आंत, तो कैल्शियम व धातुओं के लवण की आवश्यकता से अधिक मात्रा को उत्सर्जन करता है आंत। जलीय प्राणियों में नाइट्रोजन विनिमय से उत्पादित होता है तो अमोनिया होता है। गठिया रोग का क्या कारण है? तो रक्त में प्रवाहित यूरिक एसिड का सोडियम यूरे, यूरेट के क्रिस्टलों के रूप में जोड़ों में एकत्रित होना गठिया रोग का कार्य है। नेक्स्ट देखिए, आमाशय की दीवार का पेशीय संकुचन कहलाता है तो पेरिस्टालसिस कहलाता है, ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट देखते हैं, आपको प्रत्येक पेज पर एक प्रश्न दिया हुआ है।
डायूरेसिस की स्थिति में ग्लूकोज का उत्सर्जन बढ़ जाता है। अब तंत्रिका तंत्र देखते हैं, इंपॉर्टेंट है, नर्वस सिस्टम। मानव शरीर की प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ स्थित होता है? तो मेडुला ऑब्लांगेटा में होता है। हृदय की धड़कन की गति किसके द्वारा बढ़ती है? तो अनुकंपी तंत्रिका से बढ़ती है, ध्यान रखना है। प्रेरक कौशल मस्तिष्क के कौन से भाग के साथ संबंध है? तो ललाट भाग के। मानव के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? तो रोम्बेनसिफेलॉन है, ध्यान रखना है कि मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है तो रोम्बेनसिफेलॉन है। नेक्स्ट देखिए, तंत्रिका तंत्र के अध्ययन को तंत्रिका विज्ञान कहा जाता है, यानी कि न्यूरोलॉजी कहलाता है। तंत्रिका तंत्र यानी नर्वस सिस्टम के अध्ययन को न्यूरोलॉजी कहलाता है। कम नींद आने के लिए चिकित्सा शब्दावली का प्रयोग किया जाता है तो अनिद्रा का। मस्तिष्क का कौन सा भाग गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध शरीर का समर्थन करता है? तो अंतराली केंद्रक का। औसतन एक सामान्य मानव मस्तिष्क का भार कितना होता है? एक दशमलव यानी कि तेरह सौ साठ ग्राम होता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए, शरीर में प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण एवं समन्वय कौन करता है? तो समन्वय करता है आपको मेरुरज्जु, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखना है। अब इसमें नेक्स्ट देखते हैं हम आगे अपना, तो शरीर में प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण एवं समन्वय कौन करता है? तो मेरुरज्जु करता है, ध्यान रखेंगे इसे। सेरेब्रल पॉल्सी का मस्तिष्क संबंधी विकार है जो सामान्यतः छोटे बच्चों में पाया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि सेरेब्रल पॉल्सी जो है मस्तिष्क संबंधी विकार है, किसमें पाया जाता है? छोटे बच्चों में। तंत्रिका तंत्र का विकास सर्वप्रथम किस जीव में माना जाता है? तो यह हाइड्रा माना जाता है। मनुष्य में कपालीय तंत्रिकाओं की संख्या बारह जोड़ी है। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य में मेरु तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है? तो इकतीस जोड़ी होती है। मानव शरीर में भूख, तृप्ति और मस्तिष्क के किस भाग के द्वारा नियंत्रित होता है? हाइपोथैलेमस होता है। डिसलेक्सिया नामक बीमारी मानव के किस अंग से संबंधित है? तो मस्तिष्क से संबंधित है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, शरीर के अन्य सभी अंगों की तुलना में किस अंग को ऑक्सीजन की आवश्यकता सर्वाधिक होती है? तो मस्तिष्क को सर्वाधिक होती है। तंत्रिका ऊतक का प्रमुख कार्य है तो उत्तेजनाओं को प्राप्त करना और मेरुरज्जु और मस्तिष्क के आवेग भेजना। नेक्स्ट देखिए, अब आगे नेक्स्ट देखते हैं, भोजन ग्रहण ग्रहण करने के पश्चात आहार नाल की तरंग गति और इसकी दीवार की ग्रंथियों के स्रवण का उत्तेजन किस तंत्र द्वारा होता है? परानुकंपी तंत्र द्वारा होता है। कौन से तंत्र हमारे शरीर में समन्वय का कार्य करते हैं? तो तंत्रिका एवं अंतःस्रावी तंत्र करते हैं। जो मनुष्य यह नहीं समझ पाता कि कब उसे भोजन करना रोक देना चाहिए वह किस रोग से पीड़ित है? तो बुलिमिया से पीड़ित है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, जैविक घड़ी मानव शरीर के किस अंग में स्थित होता है? तो हाइपोथैलेमस में होता है। एपिथैलेमस किस ग्रंथियों से निर्मित होता है? तो पीनियल ग्रंथि हैबेन्यूअल से। मानव शरीर का कौन सा भाग अल्जाइमर रोग से प्रभावित होता है? तो इंपॉर्टेंट है, मस्तिष्क जो होता है प्रभावित होता है। मांसपेशियों के रेशे में आवेग संचरण के लिए किस पदार्थ की आवश्यकता होती है? तो सोडियम की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य का मस्तिष्क कितने भागों में विभाजित होता है? तो तीन, सेरेब्रम, सेरेबेलम और ब्रेन स्टेम। मनुष्य का मस्तिष्क कितने भागों में विभाजित होता है? तो सेरेब्रम, सेरेबेलम और ब्रेन स्टेम। न्यूरॉन का बाहर निकला हुआ लंबा भाग क्या कहलाता है? तो तंत्रिकाक्ष कहलाता है, ध्यान रखेंगे इसे। तंत्रिका कोशिकाओं में तंत्रिकाक्ष के चारों ओर किस पदार्थ का आवरण पाया जाता है? मेलिन। सुई चुभाने पर किस अंग में पीड़ा का अनुभव नहीं होगा? तो मस्तिष्क में पीड़ा का अनुभव नहीं होगा। नेक्स्ट देखिए, मानव के जन्म के पश्चात किस अंग में कोशिका विभाजन नहीं होता है? तो तंत्रिका कोशिका में नहीं होता है। चिकित्सा उपकरण उपयोग, तो सीटी स्कैन शरीर में असामान्यता के लिए होता है, क्योंकि शरीर में कोई विकार होगा तो सीटी स्कैन से पता लगाया जाता है। हृदय में विकार का पता लगाया जाता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ के द्वारा। जैव रासायनिक तत्वों की जांच में ऑटो एल एला एनालाइजर है। जैव रासायनिक तत्वों की जांच में कौन सा चिकित्सा उपकरण प्रयोग होता है? तो ऑटो एनालाइजर। हृदय की गति नियंत्रित करने में पेसमेकर सहायता करता है। नेक्स्ट देखिए, मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग वृद्धि, स्मृति और तर्क का केंद्र होता है? सेरिब्रम। दो तंत्रिका कोशिकाओं के मिलन को क्या कहते हैं? सिनेप्स कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रतिवर्ती क्रियाओं की खोज सर्वप्रथम मार्शल हाल ने की थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसे ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, रक्त परिसंचरण तंत्र, तो मानव शरीर में कौन रक्त कोशिकाएं संक्रमण से शरीर की रक्षा करती है? तो श्वेत रक्त कणिकाएं, ध्यान रखेंगे डब्ल्यू बी सी, इसे डब्ल्यू बी सी को कहा जाता है, आपको ध्यान रखेंगे ल्यूकोसाइट कहा जाता है, ल्यूकोसाइट। और लाल रक्त कण को क्या कहा जाता है? तो एरिथ्रोसाइट, आरबीसी को कहा जाता है एरिथ्रोसाइट। अब नेक्स्ट देखिए, किस रक्त समूह का व्यक्ति सर्वदाता होता है? तो सभी लोग जानते हैं ओ समूह यूनिवर्सल डोनर होता है, या सभी को दे सकता है, कोई भी व्यक्ति किसी भी ब्लड ग्रुप का हो। हीमोग्लोबिन मानव रक्त में पाया जाने वाला पदार्थ जिसका प्रमुख कार्य ऑक्सीजन का परिवहन करना है। वृद्धि, व्यक्ति का रक्तदाब सामान्यतः बढ़ जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, एक सामान्य व्यक्ति के रक्त का औसत पीएच मान कितना होता है? तो ऐसे तो आप ध्यान रखेंगे औसत सेवन पॉइंट फोर होता है, सेवन पॉइंट फोर होता है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि सात दशमलव तीन पाँच से सात दशमलव चार पाँच तक के बीच में होता है, तो इसमें आ जाएगा चार। नेक्स्ट देखिए, रक्त समूहों की खोजकर्ता कौन थे? तो कार्ल लैंड स्टीनर थे। आर एच का नाम किस जंतु से संबंधित है? तो बंदर से। ए बी रक्त वर्ग का व्यक्ति किसी भी रक्त वर्ग के व्यक्ति का रक्त ले सकता है, इसलिए इन्हें सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, श्वेत रुधिर कणिकाओं का प्रमुख कार्य है तो शरीर की प्रतिरक्षा। रुधिर के जमने में किस खनिज की आवश्यकता होती है? तो कैल्शियम की होती है, सी ए प्लस प्लस, ध्यान रखेंगे। लाल रक्त कणिकाएं शरीर के किस अंग में नष्ट होती है? तो प्लीहा में नष्ट होती है, ध्यान रखेंगे। लाल रक्त कणिकाएं, इसको एरिथ्रोसाइट कहा जाता है, इसे ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य का औसत रक्तचाप कितना होता है? तो एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम एच डी होता है और सिस्टोलिक जो होता है आपको एक सौ बीस होता है और डायस्टोलिक जो होता है अस्सी होता है, ध्यान रखेंगे। रक्त किस प्रकार का ऊतक है? तो तरल संयोजी ऊतक है। प्रश्न कई एग्जाम में पूछे गए हैं। यदि एक पिता का रक्त वर्ग ए और माता का रक्त वर्ग ओ है तो उनकी संतान रक्त वर्ग कौन सा हो सकता है? तो ए अथवा ओ दोनों में कोई भी हो सकता है। नेक्स्ट देखिए, रुधिर प्लाज्मा में प्रतिरक्षी प्रोटीन्स किसके कारण निर्मित होते हैं? लिम्फोसाइट के कारण होते हैं। दिल का दौरा पड़ने के पहले घंटे को किस नाम से जाना जाता है? तो गोल्डन आवर। उस समय अगर बचाया जाएगा तो व्यक्ति को बचने की चांस ज़्यादा होता है। मनुष्य के शरीर में रक्त दाब कितना होता है? तो वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, रुधिर में श्वेत रक्त कणिकाओं की अत्यधिक मात्रा में उपस्थिति को किस रोग के नाम से जाना जाता है? तो ल्यूकेमिया अथवा रक्त कैंसर। इंसुलिन नामक हार्मोन का मुख्य कार्य रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण करना होता है। रक्त में ग्लूकोज का स्तर किसमें व्यक्त किया जाता है? तो मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर में। नेक्स्ट देखिए, रक्त का थक्का बनने के दौरान होने वाली अभिक्रियाएं हैं, तो ध्यान रखेंगे जो थ्रोम्बिन बनता है तो थ्रोम्बोप्लास्टिन, प्रोथ्रोम्बिन और कैल्शियम को मिला के थ्रोम्बिन बनता है। फाइब्रिन तो थ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजेन को मिला के फाइब्रिन बनता है और रक्त का थक्का बनता है तो फाइब्रिन और प्लस रुधिराणु को मिला के रक्त का थक्का बनता है। जैविक प्रक्रिया को तेज करने में कौन सा पदार्थ उत्तरदायी होता है? तो एंजाइम होता है। नेक्स्ट देखिए, प्रतिजन एक ऐसा पदार्थ है जो प्रतिरक्षी के निर्माण की उद्दीप्त करता है तथा इसकी मुख्य विशेषता प्रतिरोधियों के निर्माण को प्रेरित करना है। रक्त को हृदय तक पहुंचाने वाली धमनियां क्या कहलाती है? तो हृदय धमनियां कहलाती है। लाल रक्त कणिकाएं आरबीसी मुख्यतः कहाँ बनती है? तो अस्थि मज्जा में यानी कि बोन मैरो में बनती है। नेक्स्ट देखिए, प्लाज्मा में रक्त का प्रतिशत कितना होता है? तो लगभग नब्बे प्रतिशत। स्टार्च के जल अपघटन से कौन सा एंजाइम बनता है? तो एमाइलेज बनता है, ध्यान रखेंगे। रक्त का थक्का बनने में फाइब्रिनोजेन का फाइब्रिन में परिवर्तित थ्रोम्बिन एंजाइम का कारण होता है। हृदय की धड़कन नियंत्रित करने किसकी भूमिका होती है? तो सोडियम की, जो हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने में सोडियम की अहम भूमिका होती है। नेक्स्ट देखिए, एंजाइम एक प्रकार का है जैव उत्प्रेरक है। एंजाइम क्या है? जैव उत्प्रेरक। आप शायद थक गए होंगे तो थोड़ा एनर्जी ले लेना है। एनर्जी क्या है कि आप ध्यान रखेंगे कि जो एक आपको हिटलर था तो हिटलर को पहले ध्यान रखें कि हिटलर के पास खाने के लिए कुछ नहीं था। शुरू में हिटलर को खाने के पास कुछ नहीं था, वो अपने मौसी के यहाँ जाके रहने लगा और सेना में पढ़ा लिखा था, भर्ती हो गया। जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ तो प्रथम विश्व युद्ध हुआ तो आपको ध्यान रखना है वह तब तक वह नेता बन चुका था, नेता बन गया था। और नेता बनने के बाद क्या हुआ कि उस पर हर्जाने के रूप में वर्साय की संधि 1919 में की जाती है और भारी हर्जाना उस पर लगा दिया जाता है पूरे मित्र राष्ट्र के देशों द्वारा, लेकिन वह फिर भी हार नहीं मानता है और पुनः वह लड़ने के लिए मित्र राष्ट्रों से तैयार हो जाता है। तो एक सितंबर, ध्यान रखेंगे, एक सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को वह क्या करता है कि मित्र राष्ट्रों पर हमला करता है और युद्ध को लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। और वह नारा दिया था एक राष्ट्र एक नेता, एक राष्ट्र एक नेता। और वह काफ़ी मतलब कि पहला विश्व युद्ध जो हुआ था 1914 में, ध्यान रखेंगे, उसमें आपको सैंतीस देश भाग लिए थे और दूसरा विश्व युद्ध में आपको इकसठ देश भाग लिए थे। तो हमारा सिर्फ और सिर्फ कहने का तात्पर्य यह है कि जब एक नॉर्मल व्यक्ति पूरे दुनिया को हिला सकता है, आप तो मेहनत करके थोड़ा बहुत अपने जीवन में परिवर्तन ला ही सकते हैं और वह परिवर्तन बिना मेहनत के संभव नहीं है, पॉसिबल नहीं है। और वह मेहनत भी आपको ही करना होगा। इसलिए आप लगातार वीडियो को देखें और उसे अपने मतलब परीक्षा में सम्मिलित कर कर सफलता का साधन बनाएं। तो अब नेक्स्ट देखते हैं थोड़ा बहुत इंटरटेनमेंट के लिए। तो रक्तदाब का नियंत्रण किस ग्रंथि से होता है? तो अधिवृक्क ग्रंथि के द्वारा होता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, हृदय के संकुचन से धमनियों की दीवारों पर पड़ने वाले रुधिर दाब कहलाता है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको इंपॉर्टेंट सारे प्रश्न देखिए इसमें इंपॉर्टेंट है, ऐसे नहीं कि तमाम तरह के क्वेश्चन भर दिए गए हैं और एक बोझ सा बना दिया गया है विद्यार्थियों पर, ऐसा बात नहीं है। बहुत ही उपयुक्त बुक है, आप इसे रिवीजन के तौर पर देख सकते हैं बार बार। अत्यधिक ऊंचाई पर जाने पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाओं की संख्या पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो लाल रक्त कणिकाओं की संख्या में वृद्धि होती है। एनीमिया रोग किस पोषक पदार्थ की कमी के कारण होता है? तो फोलिक एसिड से। मानव शरीर की सबसे लंबी शिरा कौन सी होती है? तो ग्रेट सैफिनस शिरा होती है, पैर में उपस्थित होता है वह। ग्रेट सैफिनस शिरा कहाँ उपस्थित होता है? पैर में। नेक्स्ट देखिए, श्वेत रक्त कणिकाओं की कितनी संख्या होने पर रक्त कैंसर होता है? तो आपको बारह हजार प्रति सीसी। रक्तदाब के उपचार में किस पौधे का प्रयोग किया जाता है? तो सर्पगंधा का प्रयोग किया जाता है। मानव शरीर की सबसे बड़ी धमनी कौन सी है? महाधमनी है। किस अंग को मानव शरीर का रक्त बैंक कहलाता है? प्लीहा को कहलाता है। नेक्स्ट देखिए, रक्तदाब रक्त रक्तचाप रक्तदाब मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो स्फिग्मोमैनोमीटर का किया जाता है, ध्यान रखेंगे। अशुद्ध रक्त का प्रवाह कैसे होता है? तो पहले हृदय, फिर महाधमनी, फिर धमनी, धमनिकाएं, कोशिकाएं, कोशिकाएं अंग में होता है अशुद्ध रक्त का प्रवाह। और जो अशुद्ध रक्त का प्रवाह होता है आपको ध्यान रखेंगे शिरा से होता है, शिरा से होता है अशुद्ध रक्त का, ठीक है।
लेकिन जो पल्मोनरी शिरा होता है उससे शुद्ध रक्त बहता है, यह अपवाद है, ठीक है। और उसके बाद ध्यान रखेंगे जो धमनियाँ होती है तो पल्मोनरी जो धमनी होती है उससे शुद्ध रक्त बहता है, लेकिन जो पल्मोनरी धमनी होता है पल्मोनरी, तो इससे जो होता है क्या होता है कि शुद्ध रक्त बहता है। दोनों अपवाद है, ध्यान रखेंगे। पल्मोनरी शिरा, पल्मोनरी धमनी दोनों अपवाद हैं। कोलेस्ट्रॉल की सामान्य सीमा मानव में कितनी होती है? तो कोलेस्ट्रॉल की होती है 150 से 260 mg प्रति 100 ml होता है। नेक्स्ट देखिए, रक्त समूह ए बी को सार्वभौमिक ग्राही क्यों माना जाता है? क्योंकि रक्त समूह में प्रतिरक्षी नहीं पाए जाते हैं। प्रतिरक्षी एंटीबॉडी क्या है? तो ग्लाइकोप्रोटीन है। सिकल सेल एनीमिया का रोग किसकी विकृति से होता है? तो आरबीसी, यानी कि आपको आरबीसी को क्या कहा जाता है? तो एरिथ्रोसाइट कहा जाता है, और डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट। रक्त परिसंचरण से संबंधित अंग उनके कार्य, तो हृदय, तो रक्त की संपूर्ण शरीर में प्रवाहित करना, धमनियां रक्त को हृदय तक अंगों को पहुंचाना धमनियों का कार्य है, शिराएं रक्त को शरीर तक, शरीर से हृदय तक पहुंचाना, और कोशिकाएं धमनी तथा शिरा के रक्त का सम्मिलन करना। देखिए हृदय का काम है रक्त को संपूर्ण शरीर में प्रवाहित करना, धमनी का काम है रक्त को हृदय के अंगों तक पहुंचाना, और शिराएं का काम है रक्त को शरीर से हृदय तक पहुंचाना। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, रिसर्पिन नामक औषधि का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो उच्च रक्त दाब को कम करने के लिए। कौन सी कोशिका प्रतिरक्षी का उत्पादन करती है? तो लिम्फोसाइट करती है। नेक्स्ट देखिए, रक्त में उपस्थित प्रमुख पदार्थ है तो रक्त प्लाज्मा, रक्त पीले रंग का तरल पदार्थ है। एल्बुमिन तो आपको ध्यान रखना है ओस्मोटिक दाब स्थापित करता है, और ग्लोबुलिन तो संक्रामक रोगों से रक्षा करता है, और फाइब्रिनोजेन तो रक्त का स्कंदन करता है। कणिका विहीन रक्त का तरल भाग क्या कहलाता है? प्लाज्मा कहलाता है। नेक्स्ट देखिए, यदि दोनों जनकों का रुधिर वर्ग ए बी हो तो उनके बच्चों का संभावित रुधिर वर्ग क्या होगा? ए बी ए बी होगा, ए बी ए बी होगा। स्वस्थ मनुष्य के रक्त में प्लेटलेट्स की संख्या सामान्यतः कितनी होनी चाहिए? तो ध्यान रखेंगे आपको डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख के बीच होनी चाहिए स्वस्थ मनुष्य के शरीर में प्लेटलेट्स की संख्या। एक वयस्क मनुष्य के रक्त में प्रति 100 मिलीमीटर में हीमोग्लोबिन की मात्रा कितनी होती है? तो साढ़े चौदह ग्राम होता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, पेप्सिन, ट्रिप्सिन, टायलिन एंजाइम पाचन में सहायक होते हैं। पेप्सिन, ट्रिप्सिन, टायलिन जो एंजाइम होते हैं पाचन में सहायक होते हैं। माता पिता के रक्त समूह और बच्चों में देखते हैं तो समूह संभावित रक्त और असंभावित रक्त समूह, यदि ध्यान रखेंगे ओ माता पिता में हो तो संभावित रक्त समूह जो बच्चों में होगा ओ होगा, और असंभावित होगा तो ए बी ए बी होगा। यदि माता पिता ध्यान रखना है, यदि आपको माता का ओ और पिता का ए हो तो ओ ओ ए असंभावित होगा बच्चों में और असंभावित होगा आपको बी और ए बी। अब नेक्स्ट देखिए, ओ और बी होगा माता पिता का तो बच्चों में ओ बी होगा और ए बी रक्त समूह होगा। नेक्स्ट देखिए, ओ और ए बी होगा तो ए बी बच्चों में होगा और ओ ए बी आपको असंभावित होगा। और माता पिता का रक्त वर्ग दोनों में ए हो तो ए और ओ संभावित होगा और बी और ए बी असंभावित होगा। ए और बी आपको माता पिता में हो तो असंभावित बच्चों में होगा A B O A B और इन और असंभावित में कोई नहीं होगा। और माता पिता में ए और ए बी हो तो ए बी ए बी होगा, ओ होगा। नेक्स्ट देखिए, और माता पिता में बी दोनों में हो तो बच्चों में होगा बी और ओ और ए और ए बी होगा। बी और ए बी जो माता पिता में होगा तो बच्चों में जो संभावित रक्त होगा आपको ए बी ए बी होगा और ओ होगा। ए बी ए बी माता पिता दोनों में हो तो बच्चों में जो संभावित होगा ए बी ए बी होगा और ओ होगा। सामान्य रूप से लाल रक्त कणिकाओं की आयु कितनी होती है? तो 100 से 120 दिन होती है। नेक्स्ट देखते हैं आपको, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा में वृद्धि को क्या कहते हैं? तो हाइपरग्लाइसीमिया कहते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रक्त संबंधी समस्याएं, तो उच्च रक्तदाब, हाइपर हाइपरटेंशन, उच्च दग उच्च रक्तदाब को क्या कहते हैं? तो हाइपरटेंशन कहते हैं। निम्न रक्तदाब को कहते हैं हाइपरटेंशन, हाइपोटेंशन कहते हैं निम्न रक्तदाब को। और हीमोफीलिया को आघात रक्तस्राव कहते हैं। और अरक्तता तो हीमोफीलिया की कमी से होता है। कहने का तात्पर्य होता है कि हाइपरटेंशन किससे होता है? हाइपरटेंशन तो उच्च रक्तदाब से होता है। और हाइपोटेंशन होता है आपको निम्न रक्तदाब से, निम्न रक्तदाब होगा तो आपके शरीर में विकार आ जाएगा हाइपोटेंशन। और आघात से रक्तस्राव होगा हीमोफीलिया रोग में। और हीमोफिल हीमोग्लोबिन की कमी होगा और रक्तता में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाएगा, यानी अरक्तता होगा आपको हीमोग्लोबिन की कमी से। अब नेक्स्ट आपको इसमें देखते हैं, धमनियां हृदय से ऑक्सीजन युक्त रुधिर को शरीर के विभिन्न अंगों में ले जाती है। नेक्स्ट देखिए, अब देखते हैं आपको अंतःस्रावी ग्रंथियां और हार्मोन एक प्रश्न इससे पूछे जाते हैं, वो एसएससी हो चाहे कोई भी पीसीएस लेवल का एग्जाम हो। दुग्ध निष्कासन हार्मोन ऑक्सीटोसिन का स्राव कौन सी ग्रंथि करती है? तो पीयूष ग्रंथि करती है। अब नेक्स्ट देखिए, माँ और शिशु के मध्य गले लगना और चुंबन किस हार्मोन के स्रावण से प्रेरित होता है? तो ऑक्सीटोसिन से होता है। अब नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर में पराबटु ग्रंथि से स्रावित होने वाला पराबटु हार्मोन रक्त में कैल्शियम और फास्फेट की मात्रा विनियमित करता है। किस हार्मोन में आयोडीन उपस्थित होता है? तो थायरॉक्सिन में आयोडीन उपस्थित होता है। इंसुलिन हार्मोन किस अंग से स्रावित होता है? अग्नाशय से होता है। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य में पित्त का निर्माण यकृत में होता है तथा पित्त का संचय पित्ताशय में होता है। थायराइड ग्रंथि को थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? तो टी एस एच हार्मोन, यानी कि थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स। अब नेक्स्ट देखिए, लड़ो और उड़ो के नाम से किस हार्मोन को जाना जाता है? तो एड्रीनेलिन हार्मोन को जाता है। लड़ो और उड़ो यानी कि फाइट एंड फ्लाई जो हार्मोन है एड्रेनेलिन को जाना जाता है। मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो अंठानवे पॉइंट सिक्स फारेनहाइट होता है, सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। नेक्स्ट देखिए, शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर यकृत में संरक्षित रहता है। शरीर में कौन सी ग्रंथियां वाहिनी विहीन है? तो अंतःस्रावी ग्रंथियां जो है वाहिनी विहीन है। पशुओं के थनों में दूध उतारने के लिए किस हार्मोन का इंजेक्शन लगाया जाता है? तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन का इंजेक्शन लगाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य में मधुमेह रोग किस हार्मोन की कमी से होता है? तो इंसुलिन की कमी से होता है। अग्नाशय को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो सिक्रीटिन है। अग्नाशय को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो सिक्रीटिन है। अब नेक्स्ट देखिए, यदि अग्नाशय में कोई विकार उत्पन्न हो जाए तो इंसुलिन और ग्लूकागोन का निर्माण नहीं होगा। कौन सी ग्रंथि वृद्धि हार्मोन का रिसाव करती है? तो पीयूष ग्रंथि जो है वृद्धि हार्मोन का रिसाव करती है। पीयूष ग्रंथि का भार कितना होता है? तो जीरो पॉइंट जीरो छः ग्राम होता है। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो पीयूष ग्रंथि सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि है। हार्मोन्स की अनियमितता के कारण होने वाले रोग को क्या कहा जाता है? तो कार्यात्मक रोग कहा जाता है। मानव हार्मोन तथा उनकी भूमिका देखते हैं अब क्या क्या किस हार्मोन की भूमिका है। तो सोमेटोस्टेटिन हार्मोन का क्या भूमिका है? तो वृद्धि हार्मोन के स्रावण को रोकता है। ऑक्सीटोसिन व पीटोसिन हार्मोन का क्या कार्य है मनुष्य के शरीर में? तो प्रसव के दौरान गर्भाशय के फैलाव एवं संकुचन को प्रेरित करता है। स्तन ग्रंथियों से दुग्ध स्रावण को प्रेरित करता है। नेक्स्ट देखिए, मेलाटोनिन यह सोने जागने के चक्र को नियंत्रित करता है। एड्रीनेलिन तो हृदय स्पंदन, रुधिर दबाव व श्वसन का नियमन करता है। और शरीर को युद्ध या पलायन के लिए तैयार कौन करता है? Adrenaline hormone. नेक्स्ट देखिए, एस्ट्रोजन तो स्त्रियों में सहायक प्रजनन अंगों की वृद्धि व विकास करता है एस्ट्रोजन, और स्त्रियों में द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास करता है एस्ट्रोजन। प्रोजेस्ट्रॉन तो गर्भाशय को भ्रूण के अधिरोपण के लिए तैयार करता है आपको प्रोजेस्ट्रॉन, और गर्भाशय बनाए रखने में सहायक कौन है? प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन है। नेक्स्ट देखिए, टेस्टोस्टेरोन तो पुरुष के सहायक प्रजनन अंगों की वृद्धि और विकास करता है आपको टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, और पुरुष द्वितीय लैंगिक लक्षणों का विकास भी इसी की वजह से होता है, और पेशियों का विकास में सहायक होता है टेस्टोस्टेरोन। रेनिन तो एल्डोस्टेरोन के स्रावण को प्रेरित करता है कौन? रेनिन। अब नेक्स्ट देखिए, प्लाज्मा प्रोटीन एंजियोटेंसिनोजन का और एंजीटेंसिस में तोड़ता है, जो हृदय की स्पंदन की दर को बढ़ाता है कौन? तो रेनिन करता है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए पेज में एक इंपॉर्टेंट प्रश्न दिया हुआ है। एड्रेनेलिन हार्मोन के स्रावित होने से हृदय गति बढ़ जाती है तथा उत्तेजना का अनुभव होता है किससे? एड्रीनेलिन से, ध्यान देंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको, अब इसमें नेक्स्ट देखते हैं आपको, तो किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है? तो पीयूष ग्रंथि को सभी जानते हैं। वैसोप्रेसिन हार्मोन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो डायूरेसिस हो जाता है, ध्यान रखेंगे। वैसोप्रेसिन हार्मोन की कमी से कौन सा रोग होता है? डायूरेसिस। स्तनधारियों में दुग्ध स्राव को कौन से हार्मोन उत्तेजित करते हैं? तो ऑक्सीटोसिन और एवं प्रोलैक्टिन। पैरोटिड ग्रंथि कहाँ पाई जाती है? कान के नीचे पाई जाती है। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? थायराइड ग्रंथि है। थाइमस ग्रंथि द्वारा उत्पन्न होने वाले हार्मोन हैं थाइमोसिन है। गर्भ निरोधक दवाइयाँ के रूप में किस हार्मोन की गोलियां दी जाती है? एस्ट्रोजन। पीयूष ग्रंथि किस अंग में पाई जाती है? मस्तिष्क में पाई जाती है। नेक्स्ट देखिए, कौन सी ग्रंथि अंतः एवं बाह्य स्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथि है? तो अग्नाशय, ध्यान रखेंगे, अंतःस्रावी भी है और बाह्य स्रावी भी है, अग्नाशय। कौन सा वर्णक मानव की त्वचा को रंग प्रदान करता है? तो मेलानिन, ध्यान रखेंगे। जो मेलानिन होता है मानव की त्वचा में आपको जितना अधिक पाया जाएगा उतना ही वह व्यक्ति क्या होगा? काला होगा, और जितना कम पाया जाएगा वह व्यक्ति उतना ही गोरा होगा। तो यह उत्पन्न कहाँ से होता है? तो यह धूप में ज़्यादा उत्पन्न हो जाता है और छांव में कम होता है। जैसे आप देखे होंगे कि लड़कियां जब अपने ससुराल जाती हैं तो घर में रहने की वजह से हल्का गोरा हो जाती हैं, यानी कि धूप कम लगने से। नेक्स्ट देखिए, कौन सी ग्रंथि मानव शरीर के तापमान को नियंत्रित करने में सहायता प्रदान करती है? तो थायराइड ग्रंथि। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको ग्रंथि हार्मोन, ग्रंथि हार्मोन तो अग्नाशय, तो अग्नाशय जो ग्रंथि है उससे ग्लूका ग्लूकागोन हार्मोन स्रावित होता है। पीयूष ग्रंथि से थायराइड उद्दीपक हार्मोन स्रावित होता है, और अधिवृक्क से तो कोर्टिसोल जो हार्मोन होता है अधिवृक्क से होता है, और वृक्क तो वृक्क से होता है आपको विटामिन डी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान दें। अब नेक्स्ट देखिए, और मनुष्य के नवजात शिशु को स्तन ग्रंथि निकलने से पहले स्राव को पिलाया जाता है जिसे कोलेस्ट्रम कहते हैं। कोलेस्ट्रम शिशु के लिए किस प्रकार लाभदायक है? तो यह शिशु को रोग प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करता है। इंसुलिन में कौन सी धातु मौजूद है? तो जस्ता सभी जानते हैं। और इंसुलिन कहाँ से स्रावित होती है? तो यह बीटा कोशिका से स्रावित होती है। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर का कौन सा हार्मोन रक्त के फास्फेट और कैल्शियम को नियंत्रित करता है? तो पराबटु, पराबटु हार्मोन करता है। हार्मोन शरीर के उपापचय, वृद्धि, जनन, रुधिर दाब, रुधिर में जल, लवण की मात्रा आदि का नियंत्रण करते हैं। आयोडीन युक्त नमक क्यों उपयोगी होता है? तो क्योंकि यह थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण करता है। नेक्स्ट देखिए, यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा किस रूप में जमा होती है? तो ग्लाइकोजन के रूप में जमा होती है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, अब प्रमुख ग्रंथियां देखते हैं, आपको ध्यान रखना है इसमें मुख्य ग्रंथियां हैं कि उसका कार्य क्या है। तो हार्डेनियन ग्रंथियां नेत्रों में स्राव द्वारा चिकनाई प्रदान करती है, हार्डेनियन ग्रंथियां। यूट्रिकुलर ग्रंथियां तो कॉकरोच एवं कीटों के मादा जननांगों की ग्रंथियां हैं आपको यूट्रिकुलर ग्रंथियां। आंत ग्रंथियां तो कशेरुकी प्राणियों की आंतों में स्थित है। श्लेष्मा ग्रंथियां मेढक की त्वचा में म्यूकस को स्राव करते हैं। नेक्स्ट देखिए, ब्यूनस ग्रंथियां कशेरुकी प्राणियों की ग्रहणी में संरक्षण प्रति अम्ल का स्राव करती है। प्रोस्टेट ग्रंथियां तो स्तनियों तथा केचुए के नर जननांगों की सहायक ग्रंथियां हैं। काउपर ग्रंथियां स्तनियों के नर जननांगों की सहायक ग्रंथियां हैं। नेक्स्ट देखिए, वाइटेलाइन ग्रंथियां तो प्लेटीहेलमिन्थिस प्राणियों के जननांगों में पाई जाती है, वो आपको वाइटेल वाइटेलाइन ग्रंथियां। फीमोरेल ग्रंथियां तो सरीसृप जंतुओं की जंघाओं पर पाई जाती है आपको फीमोरेल ग्रंथियां। वसा ग्रंथियां तो ये स्तनियों की त्वचा में पाई जाती है आपको वसा ग्रंथियां। श्वेत ग्रंथियां तो स्तनियों की त्वचा में पाई जाती है पसीने की ग्रंथियां। श्वेत ग्रंथियां जो होती है स्तनियों की त्वचा के पसीने की ग्रंथियां होती है। स्वयंरेडन ग्रंथियां तो मेढक के कशेरुकी स्तंभ के दोनों स्थित होती है आपको। अब नेक्स्ट देखिए, स्तन ग्रंथियां तो स्तनियों में दूध का स्राव करती है। सेरुमिनस ग्रंथियां तो स्तनियों की कर्ण गुहा से मोम के समान पदार्थ का स्राव करती है। लैक्राइमल ग्रंथियां तो ये नेत्रों में उपस्थित होती है। डीप ग्रंथियां तो संयुक्त नालाकार ग्रसनियां ग्रंथियां जो म्यूकस श्लेष्मा स्रावित करती है तो डीप ग्रंथियां होती है। नेक्स्ट देखिए, अब इसमें देखते हैं, आपको ध्यान रखें, हसीमोटा रोग में शरीर स्वतः थायराइड ग्रंथि को नष्ट कर देता है, इसलिए इसे थायराइड की आत्महत्या कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, रोग एवं उपचार, जो कि इसे एक नंबर के प्रश्न प्रत्येक एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं। तो पानी से भय हाइड्रोफोबिया नामक बीमारी किसके द्वारा उत्पन्न होती है? तो विषाणु के द्वारा होता है, यानी कि हाइड्रोफोबिया किसके द्वारा होता है? विषाणु के द्वारा होता है। मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु पर चढ़ी झिल्ली में सूजन आ जाना किस रोग के लक्षण है? तो मेनिंजाइटिस के लक्षण हैं। शिशुओं में अतिसार का क्या कारण है? तो रोटा वायरस है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, वातोन्माद हिस्टीरिया रोग सामान्यतः युवा महिलाओं को प्रभावित करता है। हिस्टीरिया किसमें होता है? युवा महिलाओं में। अंध बिंदु या पीत बिंदु आंख के किस भाग में पाए जाते हैं? तो दृष्टि पटल में। आंख में प्रकाश तरंगें किस स्थान पर स्नायु उद्योगों में परिवर्तित होती है? तो दृष्टि पटल। सिलिकोसिस रोग किस अंग से संबंधित है? तो फेफड़े से संबंधित है। नेक्स्ट देखिए, ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन नवजात शिशुओं को कुकुर खांसी, टेटनस, डिप्थीरिया रोगों से प्रतिरक्षित करने के लिए लगाई जाती है। मलेरिया रोग किस जीव कारण होता है? तो प्रोटोजोआ। भोजन विषाक्तता किस जीवाणु के कारण उत्पन्न होती है? तो साल्मोनेला बेसिलियाई के कारण आपको भोजन विषाक्तता होता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, मम्स, रेबीज, हर्पीज यानी कि मम्स, रेबीज एंड हर्पीज आदि विषाणु जनित रोग के समूह में आते हैं। जल में किसकी अधिकता के कारण इटाई इटाई रोग होता है? कैडमियम, ध्यान रखेंगे। फेनिलक्यूटोन्यूरिया रोग किससे संबंधित है? तो मानसिक जड़ता से संबंधित है। पोटेशियम अल्पता किससे संबंध है? तो निम्न रक्तचाप से। नेक्स्ट देखिए, मलेरिया में कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो प्लीहा। अनुवांशिक रोग लिंग संलग्न है तो रॉयल हीमोफीलिया है। भारत में मलेरिया के पैंसठ परसेंट रोगियों के लिए पी वाई एक्स परजीवी उत्तरदायी है। हीमोफीलिया एक अनुवांशिक विकार है जिससे रक्त का स्कंदन नहीं होता है। ध्यान रखेंगे, हीमोफीलिया एक अनुवांशिक विकार है जिससे रक्त का स्कंदन नहीं होता है। नेक्स्ट देखिए, डेंगू बुखार होने पर मानव शरीर में किसकी कमी होने लगती है? प्लेटलेट्स की। और मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक परजीवी की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? सर रोनाल्ड रॉस ने की थी। नेक्स्ट देखिए, ट्यूमर की पहचान के लिए किस रेडियोधर्मी समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? तो आर्सेनिक चौहत्तर का। यदि मूत्र के साथ एल्बुमिन की मात्रा आ रही है तो वृक्क के प्रभावित होने की संभावना होती है, ध्यान रखेंगे। यदि मूत्र में एल्बुमिन आ रहा है तो वृक्क प्रभावित हो सकता है। नेक्स्ट देखिए, साल्क टीका किस रोग से संबंधित है? तो पोलियो से। साल्क टीके का आविष्कार जोनाल्ड सॉल्क ने वर्ष उन्नीस सौ बावन में किया था, ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ बावन में। एथलीट फुट नामक बीमारी किससे होती है? फफूंद से होती है। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य के शरीर में रक्त प्रवाह की गति मापने के लिए किस रेडियो एक्टिव तत्व का प्रयोग किया जाता है? तो रेडियो सोडियम का। पॉलिश युक्त चावल के सेवन से कौन सा रोग होने की अति संभावना होती है? तो बेरी बेरी। प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक जीव कौन सा है? मच्छर है। नेक्स्ट देखिए, हानिकारक विकिरणों से मनुष्य के अंगों में मस्तिष्क सबसे कम, आंखें सबसे अधिक प्रभावित होती है। एमआरआई का पूर्ण रूप क्या है? तो मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। ध्यान रखेंगे, एमआरआई का पूर्ण रूप क्या है? तो मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। बीएमडी परीक्षण किसकी पहचान करने के लिए किया जाता है? तो अस्थिरंध्रता के लिए किया जाता है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, कौन सा मच्छर जीका वायरस का वाहक है? तो एडीज मच्छर। मनुष्य के उपचार में प्रयोग होने वाले हार्मोन इंसुलिन का आविष्कार किसने किया था? तो एफ जी बैटिंग ने किए थे। अब आगे देखते हैं आपको, जो कि इम्पोर्टेंट है। पेयजल में नाइट्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होती है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, पर्यावरणीय प्रदूषण द्वारा होने वाले रोग एम्फाइसीमा फुफ्फुस फेफड़े प्रभावित होती है। मानव शरीर का कौन सा अंग एल्जाइमर रोग से प्रभावित होता है? तो मस्तिष्क होता है। पोलियो एक विषाणु जनित रोग है जिसका वायरस शरीर में दूषित भोजन जल के माध्यम से प्रवेश करता है। मस्तिष्क की बीमारी किससे पहचाना जाता है? ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, तो विद्युत मस्तिष्क लेख से, ईईजी से, यानी कि इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ से। सामान्य जुकाम किस वायरस के द्वारा होता है? तो रीनो विषाणु के द्वारा, रीनो वायरस के कारण होता है, रीनो विषाणु। एनोस्मिया नामक रोग किससे संबंधित है? तो सूंघने की शक्ति यानी घ्राण संवेदना की कमी से। सल्फा दवाइयाँ किन बीमारियों के उपचार में उपयोगी है? तो जीवाणु जनित बीमारियों के उपचार में उपयोगी है। नेक्स्ट देखिए, डीपीटी यानी कि डिप्थीरिया पर्टुसिस टिटनस वैक्सीन का प्रयोग किन बीमारियों के बचाव के लिए किया जाता है? तो डिप्थीरिया पर्टुसिस जिसे काली खांसी कहा जाता है, टिटनेस के बचाव के लिए लगाया जाता है। हृदय की धड़कन किस तत्व द्वारा नियंत्रित की जाती है? पोटेशियम द्वारा नियंत्रित की जाती है। अब देखते हैं, आपको ध्यान रखना है जीवाणु जनित रोग। तो हैजा जो होता है कलरा, तो पहले तो ध्यान रखना है कि जीवाणु से होता है, और कौन सा जीवाणु होता है? Vibrio cholerae. Diphtheria, तो देखिए इसमें प्रत्येक का नाम इसके लास्ट में दिया हुआ है। डिप्थीरिया तो डिप्थीरियाई यानी कि कोरिन बैक्टीरियम डिप्थीरियाई कारण होता है। क्षय रोग तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस से होता है। कोढ़ तो माइकोबैक्टीरियम लेप्रोसी से होता है। टिटनेस क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी, देखिए टिटनेस टिटेनी, कोढ़ तो कोढ़ का अंग्रेजी लेप्रोसी होता है, देखिए लेप्रोसी होता है तो यहाँ लेप्रोसी दिया ही हुआ है। क्षय रोग तो ट्यूबरकुलोसिस होबे करता है। टीबी का क्या होता है? ट्यूबरकुलोसिस से होता है तो माइकोबैक्टीरियम। तो अब टाइफाइड, तो देखिए टाइफोसा इसमें दिया हुआ है, ध्यान रखेंगे कि टाइफाइड जो होता है तो साल्मोनेला टाइफोसा से होता है। Plague Pasteurella pestis, plague pestis. काली खांसी तो बार्डिटेला पर्टुसिस से होता है। निमोनिया तो देखिए निमोनी दिया हुआ है ना यहाँ, निमोनी यानी कि डिप्लोकोकल निमोनी से होता है। और गोनोरिया होता है निसेरिया गोनोरियाई से होता है। नेक्स्ट देखिए सिफिलिस ट्रेपोनोमा पैलिडियम से होता है। सुजाक जो होता है आपको गोनोकोकस गोनोरियाई से होता है, ध्यान रखेंगे गोनोकोकस गोनोरहोई से होता है आपको सुजाक। अब नेक्स्ट देखते हैं, एनेमियोसैलिसिलिक एसिड प्रति सूक्ष्मजीवी औषधियों के रूप में यक्ष्मा और कुष्ठ दोनों की चिकित्सा के लिए उपयुक्त है। ध्यान रखेंगे एमिनो सैली सैसिलिक एसिड प्रति सूक्ष्मजीवी औषधियों के रूप में यक्ष्मा और कुष्ठ दोनों की चिकित्सा के लिए उपयुक्त है। संक्रमित चूहे के काटने से कौन सा रोग होता है? प्लेग। अबिंदुकता नामक रोग किस अंग को प्रभावित करता है? आंखों को प्रभावित करता है। ध्यान रखेंगे अबिंदुकता। नेक्स्ट देखिए, निद्रा रोग नामक बीमारी ट्रिपेनोसोमा नामक प्रोटोजोआ से होती है। फाइलेरिया नामक रोग किसके कारण होता है? तो गोल कृमि के कारण होता है। एचआईवी द्वारा होने वाला रोग कौन सा है? एड्स है। और डाउन सिंड्रोम नामक अनुवांशिक विकार किसके कारण होता है? तो गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन के कारण। नेक्स्ट देखिए, एड्स रोग एचआईवी नामक विषाणु से होता है जिसमें आरएनए एवं प्रोटीन पाया जाता है। एड्स किसका संक्षिप्त रूप है? तो acquired immuno deficiency syndrome. AIDS का पूर्ण रूप क्या होता है? एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। इस प्रत्येक अक्षर याद होना चाहिए क्योंकि एक एक अक्षर को एग्जाम में पूछा जाता है। एड्स वायरस HTLV की खोज किसने की? तो रॉबर्ट गोएलो ने की थी। एड्स के उपचार के लिए सबसे उपयुक्त दवाई कौन सी है? तो जीडोबुडीन है। ध्यान रखेंगे जीडोबुडीन, और उसे कहा जाता है एजिडोथाइमिडीन भी कहा जाता है। जापानी एनसेफेलाइटिस बीमारी विषाणु के कारण फैलती है। इसके उन्मूलन के लिए सूअरों को मानव रिहायशी क्षेत्र से दूर रखना आवश्यक है। एलिसा परीक्षण किस रोग की पहचान के लिए किया जाता है? एड्स के लिए किया जाता है। थैलीसीमिया के रोग रोगी में शरीर किसके संश्लेषण की क्षमता नहीं रखता है? तो हीमोग्लोबिन की नहीं रखता है। नेक्स्ट देखिए, स्त्रियों की तुलना में पुरुष वर्णांध से अधिक प्रभावित होते हैं तो उनमें केवल एक एक्स क्रोमोसोम होता है। ध्यान रखेंगे कि स्त्रियों की तुलना में पुरुष वर्णांधता से अधिक प्रभावित होते हैं क्योंकि उनमें केवल एक्स क्रोमोसोम होता है। किसमें? स्त्रियों में एक्स होता है, पुरुष में क्या होता है? X Y. AIDS छोटी माता गलसुआ तीनों संक्रामक बीमारियां हैं। एल्फा टॉक्सिन एवं खाद्य विषाक्तन द्वारा कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो यकृत प्रभावित होता है। नेक्स्ट देखिए, प्रत्येक पेज पर एक इंपॉर्टेंट प्रश्न दिया हुआ है। तो रोगों की प्रकृति, लक्षणों, कारणों और अध्ययन रोग विज्ञान कहलाता है। ध्यान रखेंगे कि रोगों की प्रकृति, लक्षणों, कारणों का अध्ययन रोग विज्ञान यानी पैथोलॉजी कहलाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको, इसमें इंपॉर्टेंट है, ब्राइट्स रोग शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो गुर्दा प्रभावित होता है। इंटरफेरॉन का प्रयोग किसके नियंत्रण के लिए किया जाता है? तो कैंसर के। सिलिकोसिस क्या है? तो फेफड़ों से संबंधित रोग है। मक्का में सफेद कली किस तत्व की कमी से होती है? जिंक की कमी से होती है। सफेद कीट किस फसल का है? तो सरसों का है। नेक्स्ट देखिए, पायरिला किस फसल में लगने वाला कीट है? तो गन्ना में। भिंडी में पीत वर्ण सीरा रोग किसके कारण होता है? तो सफेद मक्खी से होता है। खसरा रोग को एंटीबायोटिक्स द्वारा ठीक नहीं किया जा सकता है। खसरा को यानी मिजल्स को एंटीबायोटिक्स द्वारा नहीं ठीक किया जा सकता है। गामा ग्लोबुलिन इंजेक्शन का प्रयोग किस रोग के उपचार के लिए किया जाता है? तो हेपेटाइटिस के लिए किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, रानी खेत रोग किससे संबंधित है? मुर्गियों से। गेहूं में होने वाले दो प्रमुख कवक रोग कौन से हैं? काला कीट और स्मट। धान का टुंगारो विषाणु किसके द्वारा प्रसारित होता है? हरी पत्ती के फफूंदे से होता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, bird flu H five N one influenza विषाणु के कारण होता है। यह प्रश्न कई बार पूछा गया, ध्यान रखेंगे। Bird flu H five N one influenza विषाणु के कारण होता है। बीसीजी यानी कि बैसिलस कालमेट ग्यूरिन, इसका एक एक शब्द याद रहना चाहिए क्योंकि एक एक शब्द भी पूछा गया है। बीसीजी तो बैसिलस कालमेट ग्यूरिन का टीका नवजात शिशु को कब लगाया जाता है? तो जन्म के तुरंत बाद लगाया जाता है। पशुओं में प्रोटोजोआ जनित रोग है तो रोग का नाम, रोग के लक्षण। कॉक्सीडियोसिस रक्तस्रावी आंत्रशोथ और खूनी पेचिश है। बेबिसिएसिस तो तीव्र ज्वर, रक्तअल्पता है। नेक्स्ट देखिए, थीलेरियोसिस तो तीव्र ज्वर, बाह्य लसिका ग्रंथियों में सूजन। एनाल्मोजोसिस होता है तो लाल रक्त कणों का विनाश होता है। ट्रिपेनोसोमिएसिस होता है तो ज्वर रक्त होता है और ट्राइकोनोमोएसिस होता है तो गर्भपात एवं बंधता होता है। फिर से एक बार देखना है क्योंकि इंपॉर्टेंट है। पशुओं में प्रोटोजोआ जनित रोग है तो रोग का नाम और रोग के लक्षण देखिए। कॉक्सीडियोसिस तो रक्तस्रावी आंत्रशोथ खूनी पेचिश है पशुओं में। बेबीसीएसिस तो तीव्र ज्वर और रक्तअल्पता है। थिलिएरियोसिस तो तीव्र ज्वर, बाह्य लसिका ग्रंथियों में सूजन। एनाल्प एनाल्प्लो एनाल्प्लाज्मोसिस तो लाल रक्त कणों के विनाश में होता है पशुओं में। और देखिए नेक्स्ट, ट्रिपेनोसोमिएसिस होता है तो ज्वर रक्त में, और ट्राइकोनोमोनिएसिस होता है तो गर्भपात और बंधता में पशुओं में रोग होने वाला रोग है। अब नेक्स्ट देखते हैं विषाणु जनित रोग, रोग कारक तो छोटी माता जो होता है वेरियोला वायरस के कारण होता है। खसरा मोरबिली वायरस से, पोलियो पोलियो वायरस से, रेबीज रेबीज वायरस से, चेचक वेरियोला वायरस से, चेचक होता है वेरियोला वायरस से, रेबीज रेबीज वायरस से, पोलियो पोलियो वायरस से और खसरा मोरबिली वायरस से। छोटी माता वेरिले वेरिसेला वायरस से होता है। नेक्स्ट देखिए, जननांग हर्पिस हर्पिस वायरस से होता है। एड्स ह्यूमनो इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस से होता है। हेपेटाइटिस हेपेटाइटिस वायरस से होता है। इन्फ्लुएंजा मिक्सो वायरस इन्फ्लुएंजा से होता है। गलसुआ मम्स वायरस से होता है। और जेनाइटल हर्पिस तो सिंपल सिम्प्लेक्सी वेजिनेल से होता है। जेनाइल हर्पिस जो होता है सिम्पैक्स वेजिनेलिस से होता है। और गलसुआ मम्स वायरस से होता है। इन्फ्लुएंजा मिक्सो वायरस इन्फ्लुएंजाइट से होता है। नेक्स्ट देखिए, डेंगू डेंगू वायरस से होता है। और कोविड नाइन्टीन जो है कोरोना वायरस से होता है। यकृत शोथ कैसा रोग है? तो विषाणु जनित रोग है। रोगों के संचरण के लिए उत्तरदायी कीटों को क्या कहते हैं? वेक्ट कहते हैं। कहीं कहीं वेक्टम भी दिया रहता है, इसे ध्यान रखेंगे। थैलीसीमिया एक अनुवांशिक बीमारी है, यह किसको प्रभावित करता है? तो रुधिर को प्रभावित करता है। नेक्स्ट देखिए, ग्लाइकोमा किस अंग का रोग है? तो नेत्र रोग का। पोलियोमाई पोलियोमाइलेटाइस रोग किससे फैलता है? तो विषाणु से फैलता है, ध्यान रखेंगे। रक्त में आर एच क्या है? तो प्रतिजन है। अब देखते हैं आपको कोरोना वायरस, तो कोरोना वायरस के बारे में सभी जानते हैं, बच्चे बच्चे तक। अब नेक्स्ट देखिए, बीटा कोशिका यानी बी कोशिका कोशिका के बाहर आक्रमणकारियों को नष्ट करती है, जबकि टी कोशिका संक्रमित कोशिकाओं को नष्ट करती है। नेक्स्ट देखिए, यह कोरोना वायरस के बारे में दिया है, उसमें ज़्यादा हमको फोकस नहीं करना है क्योंकि सभी उससे परिचित हैं। यह सार्स समूह से है, इससे आपको निमोनिया प्रकार का होता है, फेफड़ा प्रभावित होता है। रोग कारक जीवाणु, तो हैजा जो है कलरा विब्रियो कोलेरी का सो जीवाणु जनित रोग है, इसे ध्यान रखना है। हैजा जो है विब्रियो कोलेरी से होता है जीवाणु, और डिप्थीरिया जो होता है करिनोबैक्टीरियम डिप्थीरियाई से होता है, और क्षय रोग तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस से होता है, कुष्ठ रोग तो माइकोबैक्टीरियम लेप्रोसी से होता है, और टिटनेस क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी से होता है, और टाइफाइड साल्मोनेला टाइफोसा से होता है। अब नेक्स्ट देखिए, प्लेग तो पास्चुरेला पेस्टिस से होता है, काली खांसी बॉर्डिटेला पर्टुसिस से होता है, निमोनिया डिप्लोकोकल न्यूमोनी से होता है, और गोनोरियाई निसेरिया गोनोरियाई से होता है, और सिफिलिस तो ट्रेपोनेमा पैलिडियम से होता है, और सुजाक तो गोनोकोकस गोनोरहाई से होता है। नेक्स्ट देखिए, टिक्का रोग किसमें होता है? मूंगफली में। हाइड्रोफोबिया रोग मुख्यतः किस विषाणु के कारण उत्पन्न होता है? Rabies virus. खसरा रोग, खसरा किस संक्रमण के कारण होता है? विषाणु। जंतुओं में होने वाली फुट एंड माउथ रोग किसके कारण से उत्पन्न होती है? विषाणु। और वृक्षों की छालों पर उगने वाले कवक कहलाते हैं कोर्टिकोलस कहलाते हैं, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, खैरा रोग किसके कारण होता है? तो जस्ता की कमी के कारण होता है। चाय में लाल रस्ट रोग किसके कारण से होता है? तो हरे शैवाल के कारण होता है। नींबू का कैंकर रोग किसके कारण होता है? जीवाणु के कारण होता है। पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ का कौन सा अंग चूषण करता है? यकृत। काला जर का संचार किससे होता है? तो सिकता मक्खी से होता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, काली खांसी से बचाव के लिए शिशुओं में कौन सा टीका लगाया जाता है? डीपीटी का टीका लगाया जाता है, डिप्थीरिया, पर्टुसिस एंड टेटनस। महत्वपूर्ण वैज्ञानिक एवं उनके कार्य क्षेत्र। अनुवांशिक अनुवांशिकी के जनक हैं तो ग्रेगरी जोहान्स मेंडल हैं, ध्यान रखेंगे। और सूक्ष्म जैविकी के जनक हैं तो लुई पाश्चर। प्रतिरक्षा विज्ञान के जनक हैं एडवर्ड जेनर हैं, और जीवाणु विज्ञान के जनक रॉबर्ट कोच हैं, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, प्रोटोजोआ जनित रोग है तो रोग और कारक प्रोटोजोआ, तो मलेरिया ध्यान रखेंगे तो प्लाज्मोडियम वाइवैक्स से होता है प्रोटोजोआ जनित रोग में, और अमीबियासिस तो एंटअमीबा आपको सिम्प्लेक्स से होता है, सिम्प्लेक्स से। काला आजार होता है लिस्मानिया बालू मक्खी काटने से होता है काला जर, और पायरिया जो होता है एंटअमीबा जिंजीवेलिस से होता है, पायरिया एंटअमीबा जिंजीवेलिस से, काला जर लिस्मानिया से, और अमीबियासिस होता है एंटअमीबा सिम्प्लेक्स से। अब नेक्स्ट देखिए, सोने की बीमारी ट्रिपनोसोमा से होता है। देखिए फुफ्फुस सधुलीय मता होता है तो कोयले खनन उद्योगों से कार्यरत श्रमिक रोगग्रस्त होते हैं। यानी फुफ्फुस सधुलीयमता रोग से कौन लोग ग्रसित होते हैं? तो जो कोयले के खानों में ग्रसित रहते हैं उसके डस्ट से रोग होता है। अब नेक्स्ट देखिए, और कृत्रिम जनित रोग देखते हैं अब इसमें। तो रोग और कारक कृमि, तो फाइलेरिएसिस होता है तो बुचेरिया ब्रोंकाइटी बुर्गिया तिमोरी से होता है। और टीनिएसिस होता है तो टीनिया सोलियम से होता है। एस्कोरिएसिस होता है तो एस्केरिस लुम्ब्रिकाइट से होता है। नेक्स्ट देखिए, कवक जनित रोग, रोग कारक कवक, एथलीट फुट तो ट्राइकोफाइटोन माइक्रोस्पोरम से होता है। खाज एकेरस इसके बीज से होता है। दाद ट्राइकोफाइटोन एपिडर्मोफाइटोन से होता है। ध्यान रखेंगे दाद जो होता है ट्राइकोफाइटोन एपिडर्मोफाइटेन से होता है। खाज जो होता है एकेरस इसके बीज से होता है। एथलीट फुट होता है ट्राइकोफाइटोन माइक्रोस्पोरम से होता है। अब नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं आगे आपको, तो पौधे में लगने वाले महत्वपूर्ण रोग, तो इसे एक एक करके हम लोग देखते हैं। कवक जनित पादप रोग और रोगकारी कवक, तो आलू की विलंबित अंगमारी तो फाइटोप्थेरा इन्फेस्टेस से होता है। आलू का विलंबित अंगमारी रोग जो होता है फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस तो होता है। आलू का पूर्व अंगमारी तो अल्टर आल्टरनेरिया सोलन सोलनी से होता है। देखिए आलू का जो हरापन होता है सोलेनेसी से होता है, तो देखिए इसमें दिया हुआ है सोलनी, तो याद कर सकते हैं इसे। मूंगफली का टिक्का रोग सरकोस सरकोस्पोरा परसोनेटा से होता है, सरकोस्पोरा परसोनेटा से होता है। गन्ना का लाल विगलन तो कोलेटोट्राइकम फाल्केटम से होता है गन्ना का। और गेहूं का काला कीट तो पक्सिनिया ग्रेमिनस ट्रिटिसी से होता है। गेहूं का स्थलकंड तो अस्थि लेगो ट्रिटिसी से होता है। नेक्स्ट देखिए, गेहूं का चूर्ण अस्मिता तो इरिसाइफी ग्रेमिनस से होता है। और क्रूसीफेरी का सफ़ेद कीट तो एल्ब्यूगो कैंडिडा से होता है। क्रूसीफेरी का सफ़ेद कीट रोग होता है एल्ब्यूगो कैंडिडा से। बाजरा का मृदु रोमेल आसिता होता है तो एस्केलो स्पोरो स्केलेरो स्पोरा ग्रेमिकोला से होता है बाजरा तो ग्रेमिकोला। क्रूसीफेरी मृदु रोमिल असिता रोग होता है तो पेनोरोस्पोरा पैरासाइटिका से होता है। बाजरा का इरगट होता है तो क्लेविसेस्प सुईफारिस से होता है। नेक्स्ट देखिए, आलू का वाट रोग तो सिनक्रिटेटिम इंडोबायोटिकम से होता है। नेक्स्ट देखिए, बाजरा का ग्रीन ईयर रोग तो स्केलेरोस्पोरा ग्रेमिकोला से होता है। राई का इरगट रोग क्लेविसेस्प परपुरिया से होता है। Brown leaf spot of rice तो हेलमेंथी हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी से होता है। नेक्स्ट देखिए, अब इसमें नेक्स्ट देखते हैं आपको, अब विषाणु जनित पादप रोग देखते हैं, तो वह आपको ध्यान रखेंगे। यह जो था कवक जनित था, अब इसमें देखेंगे आपको विषाणु जनित, तो विषाणु जनित देखते हैं आपको। विषाणु जनित पादप रोग और रोगकारी विषाणु। तंबाकू का मोजेक रोग तो टोबैको मोजेक वायरस से होता है। आलू का मोजेक रोग तो पोटैटो वायरस वाई से होता है। बंकी टॉप ऑफ बनाना रोग तो बनाना वायरस वन से होता है। फूलगोभी का मोजेक रोग फूलगोभी मोजेक वायरस से होता है। गाजर का लाल पत्ती रोग तो गाजर लाल पत्ती वायरस से होता है। नेक्स्ट देखिए, अजैविक पादप रोग तो नींबू में डाइबैक रोग कॉपर की कमी से होता है। आंवले में आंतरिक निक्रोसिस तो बोरोन की कमी से होता है। नींबू में लिटिल लीफ रोग तो कॉपर की कमी से होता है। आम में लिटिल लीफ जस्ता की कमी से होता है। मटर में मार्स रोग मैग्नीज की कमी से होता है। नेक्स्ट देखिए, धान में खैरा रोग जस्ता की कमी से होता है। फूलगोभी में व्हिप टेल तो मोलिब्डेनम की कमी से होता है। चुकंदर में हॉट रॉट तो बोरोन की कमी से होता है। देखिए चुकंदर में जो हॉट रॉट रोग होता है बोरोन की कमी से होता है। फूलगोभी में व्हिप टेल रोग तो मोलिब्डेनम की कमी से होता है। और धान में खैरा रोग सभी जानते हैं जस्ता की कमी से होता है। आलू का ब्लैक हार्ट रोग तो भंडारण में ओटू की कमी से होता है। फूलगोभी में ब्राउनिंग रोग तो बोरोन की कमी से, ब्राउनिंग बोरोन की कमी से होता है। नेक्स्ट देखिए, अब इसमें देखते हैं जीवाणु जनित पादप रोग एवं रोगकारी कारक, तो इसे देखते हैं, आपको थोड़ा सा जूम करते हैं। तो आलू का शैथिल रोग तो सीडोमोनास सोले सोलेनेसी येरम से होता है। देखिए आलू का शैथिल रोग तो सीडोमोनास सोलेनेसी येरम से होता है। धान का अंगमारी रोग तो जेंथोमोनास ओराइजी से होता है। नींबू का कैंकर रोग तो जेंथोमोनास सिट्री से होता है। और गेहूं का टुंडू रोग तो किरेनोबैक्टीरियम ट्रिट्रिकी से होता है। एल्गू angular leaf spot of cotton तो जेंथोमोनास मैल्वेसियरम से होता है। ध्यान रखेंगे angular leaf spot of cotton जो रोग होता है जीवाणु वाला तो जेंथोमोनास मालवेसिएरम से होता है। नेक्स्ट देखिए, सेब, गुलाब, टमाटर का क्राउन गाल तो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस से होता है। आलू का स्कैब तो स्ट्रेप्टोमाइसिस स्केबीज से होता है। तंबाकू का शैथिल रोग सीडोमोनास सोलेनेसियरम से होता है। और टमाटर का शैथिल रोग जो होता है सीडोमोनास सोलेनी सीरियम से होता है। फिर एक बार देख लीजिए कि सेब, गुलाब, टमाटर का क्राउन गाल रोग होता है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमी फॉसिएंस से होता है। और आलू का स्कैब रोग होता है स्ट्रेप्टोमाइसिस स्केबीज से होता है। और तंबाकू का शैथिल रोग सीडोमोनास सोलेनी सिएरम से होता है। और टमाटर का शैथिल जो रोग होता है सीडोमोनास सोलेनी सिएरम से होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं। अब नेक्स्ट में इस तरह से समाप्त हो गया है। तो यदि आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कमेंट निश्चित रूप से यहाँ तक यदि देख के गए होंगे तो कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।